आज की मेहमान हैं चार बार की नेशनल अवार्ड विजेता, पद्मश्री से सम्मानित और भारतीय जनता पार्टी की सदस्य और मंडी लोकसभा से सांसद, जिनकी इमरजेंसी नाम की फिल्म आ रही है, जिसमें वो लीड एक्ट्रेस भी हैं और डायरेक्टर भी हैं, ऐसी कंगना रनौत। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत धन्यवाद।
आप अपनी फिल्म इमरजेंसी का प्रमोशन कर रही हैं, जो मेरे ख्याल से 6 सितंबर को रिलीज हो रही है फिल्म।
6 सितंबर को। जी जी।
कैसे विचार आया इस फिल्म का, आइडिया के लेवल पे, एग्जीक्यूशन के लेवल पे, इसके बारे में बताएं।
मेरा दिमाग थोड़ा सा नेशनलिस्टिक, मेरी जो पहले भी फिल्म मैंने डायरेक्ट की, को डायरेक्ट की थी, मणिकर्णिका, झांसी की रानी, तो मुझे कोई लिमिटेड स्टोरीज जो हैं वो ऐसे उत्सुक नहीं करती हैं।
जी।
मैं हमेशा जो है एक डिफरेंट काइंड ऑफ स्टोरी और इमोशन और सेंटिमेंट को ढूंढती रहती हूँ।
हम्म,
तो मुझे लगा कि जैसे मणिकर्णिका में मुझे ये लगा कि इंसान और राष्ट्र के प्रति क्या उसका प्रेम होता होगा, क्योंकि हमारी जो सारी सेंसेस हैं वो हमें अलग-अलग तरह के प्रेम के बारे में इंट्रोड्यूस करे, खाने को लेके, चाहे कपड़ों से, चाहे इंसान को इंसान से, हर तरीके का प्रेम हमें पता चलता है।
हम्म,
पर राष्ट्र के लिए क्या वो प्रेम होता है जिसको लेके आप हर हद पार कर जाए, अपनी जान की भी इच्छा ना करें।
हम्म,
तो उस तरह का मुझे एक्सप्लोर करने का बहुत मन था।
हम्म,
इसमें जो है, इसमें मुझे ऐसा लगा कि हम लोग जो है पॉलिटिक पॉलिटिकल लोगों को ना बड़ा जनरलाइज करते हैं, कुर्ता पजामा पहन के आते हैं और खासकर फिल्मों में तो उनको बहुत टिपिकल एक दिखाते हैं।
हम्म,
तो जब मिसेस गांधी का आप नाम सोचते हैं तो एक ऐसी फिगर आपके दिमाग में आती है who is equally loved and hated, who is equally, she was so popular and she is loved and she is hated.
जी। hmm,
वो भी वीडियो है जहां पे उनको अभिनव चंडी दुर्गा, इंदिरा इंदिरा इंदिरा, इस तरह का मतलब एक अवतार माना जाता था। और वो भी आप देखेंगे इजिली कि लोग जूते मार रहे हैं, चप्पल मार रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि उनको,
उनकी तस्वीरों को, हाँ, उनकी तरफ थ्रो कर रहे हैं रैली में।
हाँ, मतलब एक एक टाइम तो ऐसा था, अगर देख के लगता है कि अगर उनके हाथ आगे जनता के तो शायद लिंच कर देंगे, इतना नफरत।
जी। हम्म,
तो ये जो हमारे देश की जो जनता है, और खासकर हम अपने आसपास भी देखते हैं, जनता और लीडर के बीच में ये किस तरह की कश्मकश रहती है, कभी तो सर पे उठाना, कभी नीचे गिराना।
जी। हम्म, हम्म,
In fact in her autobiography she said कि I can never trust masses, कभी तो सर पे उठाते हैं, कभी तो नीचे गिराते हैं। तो उन्होंने जनता को ट्रस्ट करना बंद कर दिया था। तो ये जो एक तरह से मेरा ये मानना है कि ये भी प्यार ही है, लेकिन जनता और लीडर के बीच में किस तरह का एक पैशनेट जुनूनी ये प्यार है कि वो उसको प्यार भी करते हैं और नफरत भी करते हैं, कि ये मुझे बहुत एक्साइटिंग लगा।
हम्म, हम्म,
मैंने कहा यार इस पे एक फिल्म बननी चाहिए, इस प्यार पे, इस मोहब्बत पे एक फिल्म बननी चाहिए।
हम्म, इंटरेस्टिंग। रितेश शाह ने इसका स्क्रीन प्ले लिखा है।
जी।
कोई ऐसी स्पेसिफिक बुक रही जैसे पुपुल जयकर की बायोग्राफी बड़ी मशहूर है, कैथरीन फ्रैंक की भी, आ, या इमरजेंसी पे बहुत सारी किताबें हैं, तो रेफरेंस मटेरियल किस तरह कुछ ऐसा रहा कि एक दो किताबें फोकस करना या in general?
In general story मेरी है।
अच्छा,
हाँ, मैंने एक भाग उठाया है कि मुझे इस भाग पे कंसंट्रेट करना है।
और वो क्या है टाइम फ्रेम?
टाइम फ्रेम यही है कि how she is struggling to be a leader.
1969 के स्प्लिट के बाद से है,
This is from her first term. The film begins from her first term.
Feb 66।
Yes, her uh, being as a prime minister for the first time till her last day.
ji,
तो उसका जो सीड है इमरजेंसी का, how far it goes and how far वो जो उसका कॉन्सिक्वेंसेस हैं, पूरे को कल्मिनेट करती हुई ये कहानी है।
ओके,
तो कहानी ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन उस दौर के जो है वो इवेंट हुए उसी की है, क्या उसमें एक ह्यूमन, एक, एक ह्यूमन इमोशंस ने, एक ह्यूमन साइकी ने, एक सत्ता और पावर की इस केमिस्ट्री ने क्या ऐसे, ऐसे इस तरह के माहौल बनाए कि वो काम हुआ, उसकी कहानी है।
हम्म,
तो आई थिंक ये तो एक बड़ा इंडिविजुअल जो, जो हुआ है वो तो आपको गूगल पे मिल जाएगा, लेकिन जो कहानी है वो एक बड़ी इंडिविजुअल एक, एक रियलिटी, वास्तविकता होती है वो कहानी, वो एक इंडिविजुअल वास्तविकता।
जी जी बिल्कुल।
मुझे लगा कि मुझे ये कहनी चाहिए।
हम्म, हम लोगों ने जैसे ट्रेलर देखा, बड़ा इंट्रीगिंग सा लगा, पर फिर being the student of politics हम लोग के मन में आएगा अच्छा इसमें क्या ये भी दिखाया गया होगा, तो मैं जैसे शाह कमीशन के बारे में दिखाया गया है क्या?
नहीं
नहीं। जस्टिस खन्ना वाली जो पूरी कंट्रोवर्सी थी।
नहीं, लाइक आई सेड कि Mrs Gandhi life is so vast.
जी
आप देखिए वो स्वतंत्रता संग्राम में भी, यू नो, और खासकर द इंसेप्शन ऑफ कांग्रेस, उसके जो मोतीलाल नेहरू हैं, उनका जो आनंद भवन है, जो उनका घर था, वो पार्टी हेडक्वार्टर्स था, first and foremost, first party headquarter.
हाँ जी, hmm
तो वहाँ पे वो तो उनका एक खानदानी घर है ना, तो उसमें वो काम करने जाती थी, तो वहाँ से उनकी कहानी शुरू हुई।
हम्म हम्म
तो कहानी तो बहुत वास्ट है, लेकिन मुझे एक, एक हिस्सा उठाना था, और कौन सा उठाना था, कितना उठाना था, that I only use that chunk which is consequential to emergency, और जिसके रेपरकशंस जो हैं, रिपल इफेक्ट जो के उसके एंड तक कब तक चले, वो हिस्सा उतना।
हम्म हम्म। आप के हम जब पिछले बयान देखते हैं तो उसमें एक बयान पे मेरी नजर गई जिससे हमें लगा कि हाउ स्ट्रांगली यू फील और how fascinated you are with her grey character. मैं वो बयान वर्बेटम पढ़ देता हूँ। Khalistani terrorist may be arm twisting the government today, but let's not forget one woman, the only woman prime minister ने इनको अपनी जूती के नीचे क्रश किया था। No matter how much suffering she caused to this nation, she crushed them like mosquitoes at the cost of her own life. लेकिन देश के टुकड़े नहीं होने दिए।
आई थिंक मेरा ये वाकई में ऐसा मानना है कि बंगाल विभाजन के बाद it was Pakistan main agenda to divide the country and rightly so right
Bengal विभाजन? You mean Bangladesh Bangladesh के बनने के बाद जी सेवेंटी वन के बाद।
Bangladesh. तो हाँ जो विभाजन हुआ पाकिस्तान का और बांग्लादेश बना तो आपने उनको इतनी क्षति पहुंचाई हुई है।
जी। हम्म।
बहुत बड़ा, वो उन पे बहुत बड़ा जख्म था वो उन पे।
हम्म
तो it will be very stupid to assume के they would just take it lying down
hmm
it will be very stupid to assume कि she didn't have a consequence of that और आई थिंक द सेक्रीफाइस जो उन्होंने किया है देश के लिए that should not go wasted waste नहीं जाना चाहिए। तो आज एक, आज मुझ पे बहुत प्रेशर है, बहुत दबाव है कि कुछ लोग जो हैं, उपद्रवी जो हैं, वो किसी तरह का हमला ना कर दे मुझ पे या किसी तरह का, मेरी खुद की जान को लेके मुझ पे बहुत प्रेशर है।
हम्म
लेकिन तो एक साठ साल की औरत अपने घर पे तीस गोलियाँ, पैंतीस गोलियाँ दागी हुई उनके शरीर पे तो वो कहाँ से हुई?
हम्म सिक्सटी सिक्स और sixty seven year old she was हाँ।
कहाँ से? वो बूढ़ी सो वो बूढ़ी औरत, क्या उस औरत को पैंतीस गोलियों की ज़रूरत थी मरने के लिए?
ब्रूटल असैसिनेशन हम्म
अपने घर में मरी हुई उसकी लाश पाई गई तो वो कहाँ से हुआ? The question that I mean people don't want to जो लोग सच्चाई को जानना नहीं चाहते हैं, देखना नहीं चाहते हैं, मैं तो उन पे हैरान हूँ कि वो क्या चाहते हैं कि को आसमानी गोलियाँ उन्हें मार गई।
हम्म
How am I suppose to justify as a film maker what am I suppose to tell कि वो कहाँ से आई वो आसमानी गोलियाँ जो छन्नी कर गई एक, जो आपने कहा अब अब sixty year old woman in her own house तो क्या चाहते हैं इसको मैं कितनी सेंसिटिविटी के किसी के, किस, किसी के ईगो ना हर्ट हो जाए?
हम्म। किसका ईगो हर्ट हो रहा है?
देखिए क्या होता है ना कि इस देश में मुझे भी अभिव्यक्ति की आजादी है,
हम्म
है ना, मुझे भी अभिव्यक्ति की आजादी है। जब मुझे एयरपोर्ट पे मारा जाता है और जो लोग खुशियाँ मनाते हैं,
जी। हम्म
जो लोग खुशियाँ मनाते हैं वो भूल जाते हैं कि कि मुझे भी अभिव्यक्ति की आजादी है।
हम्म
तो आज ये मेरा ही सिर्फ संकल्प नहीं है, ये आने वाले सब कलाकारों के लिए मेरा संकल्प है कि किसी की आवाज ऐसे मरनी नहीं चाहिए और जो सच्चाई evidently and clearly looking at you, you know, आप उसको झुटलाना चाहते हैं ताकि आप एक नया जो है इतिहास अपनी कन्वीनियंस के लिए लिख सके और उसको रच सके।
हम्म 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 hmm
और हम पे लानत है हम पे कि हमारी जनरेशन जो है वो पड़ी रह जाए और उनको हमारे चेहरे पे वो इतिहास लिखने दे। लानत है हम पे।
हम्म। कंगना जी बिल्कुल।
ये होगा नहीं, ये मेरे जीते जी तो नहीं होगा। मैं ये जानना चाहती हूँ कि वो साठ साल की औरत को किसने छन्नी किया। अगर मुझे वो सच्चाई नहीं बतानी जाएगी तो कोई वहाँ पे बस एक फ्रेम में वो लिख दे कि आसमानी गोलियाँ ये कर गई, बस। This is the freedom of expression in this country.
आप ठीक कह रही हैं, free press, freedom of expression, ये सब होना चाहिए। पर जैसे ही आपने ये कहा, मेरे सामने 26 अगस्त की एक प्रेस विज्ञप्ति आ गई जो आपकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रिलीज हुई है। भाजपा सांसद सुश्री कंगना रनावत द्वारा किसान आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में दिया गया बयान पार्टी का मत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से सुश्री कंगना रनावत को निर्देशित किया गया है कि वे इस प्रकार के कोई बयान भविष्य में ना दें। तो पार्टी तो आपके एक्सप्रेशन को कर्ब कर रही है।
That's fine. मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कि मुझे कोई रिप्रिमांड नहीं कर सकता, मुझे ऐसा नहीं लगता।
You were reprimanded?
Yes, I was told कि आप you should be aligned with the policies of the party. I was told. मुझे नहीं लगता कि मैं सब जानती हूँ और मैंने सब सीख लिया है और मुझे जो है सब आता है और मुझे किसी तरह की कोई चीज सीखने को रह ही नहीं गई है। And honestly it's coming from a very genuine place. मुझे भारतीय जनता पार्टी के लिए, मेरे से बढ़ के, पार्टी से बढ़ के मेरे लिए आज दुनिया में कुछ भी नहीं है। और that is coming from a place क्योंकि मैंने इमरजेंसी जैसी फिल्म की है, मैंने उनकी जर्नी जनसंघ से लेके, जनता पार्टी से लेके, भारतीय जनता पार्टी, जनता पार्टी का ऑफ शूट, तो कैसे क्या, और ये कोई परिवारवाद की पार्टी नहीं है, कैसे कैसे लोगों ने अपना खून देके, पसीना देके, और आज हमारे जो शीर्ष नेतृत्व है जिंदगियां खपाती हैं। तो मुझे लगता है कि यस, अगर कभी मैं पार्टी के कॉज को अगर हर्ट करती हूँ, हार्म करती हूँ, तो मुझसे ज्यादा दुख किसी को नहीं होगा।
और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का क्या? Because you strongly feel about it.
देखिए, essentially they might look like two different things, पर they are not.
Okay.
For me party is first, क्योंकि मेरा प्लेस ही वो है ना, मेरी जगह ही वो है। I am not I am not the main player. मेरे लिए party comes first and party के लिए नेशन कम्स फर्स्ट। भारत रहना चाहिए, जो अटल जी की पंक्तियां हैं, हम रहे ना रहे भारत रहना चाहिए, तो ये एक्चुअली में सेम ही चीज है।
जी, देश रहना चाहिए। हम्म।
तो यस, आई एग्री कि उन्होंने जो भी कहा सही कहा कि she doesn't,
क्या नड्डा जी का फोन आया था?
तो उन्होंने सही कहा कि she doesn't represent us in any way, her opinions don't represent us.
But you do, you are member of parliament of India's ruling party.
I am a member of parliament, I am also an artist.
Ji.
I am also an artist.
हम्म।
मुझे एक कलाकार होने पर अभिव्यक्ति की आजादी है, लेकिन जो पार्टी का स्टैंड है, उनकी जो पॉलिसीज हैं,
हम्म। हम्म।
I need to be aligned with that, you know. तो आई आई डू बिलीव कि I have a lot to learn and I do believe कि Nadda ji is my senior, my superior, and he, हाँ, मेरे लिए तो वो मेरे, मैं तो मतलब मेरे लिए तो पूजनीय है।
और हिमाचल से भी आते हैं। हम्म।
पार्टी में सभी, ना कि सिर्फ नड्डा जी, गडकरी जी, राजनाथ जी, शिवनाथ, शिवराज, मतलब देखिए आप क्या दिग्गज लोग हैं ये। आपको क्या लगता है इनमें से कोई मुझे रिप्रिमांड करे तो क्या मुझे बुरा लगेगा?
हम्म।
मुझे तो अच्छा लगेगा कि these these people are mentoring me, they are mentoring me, they are telling me how I should be.
हम्म।
And And you know I I hope के I don't disappoint them I hope के I live up to the expectations I can only hope
जब भी हम मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे लोगों से बात करते हैं जो बायस नहीं है, किसी कैंप में अपेरेंटली नहीं है, तो जो मैं आपको शूट शुरू होने के पहले कह रहा था, दे ऑल से कि कहो कुछ भी, एक्ट्रेस बहुत कमाल की है। और एक चीज उन्होंने ये भी कही कि हुआ तो है जो वो बोलती है। तो मैं उसी आर्ग्यूमेंट के साथ आ रहा हूं कि अगर आपने बोला है तो कुछ बात होगी, ठीक है, पार्टी का डिसिप्लिन है। तो आप जब कह रही हैं कि यहाँ पे जो किसानों का प्रोटेस्ट हो रहा था उसके पीछे अमेरिका का हाथ था, तो सोर्स ऑफ इन्फो क्या है इसके पीछे?
देखिए, जैसे मैंने आपको कहा कि मुझे जो अब डायरेक्शंस मिली हैं कि I stand with the party stand I stand with party's policies कि सबका साथ सबका विकास, अगर उनकी पॉलिसी ये है तो I am not going to drift from that. और ये मेरी भावना रही हो या मेरी जो भी सिस्टमैटिक कॉन्शियसली सबकॉन्शियसली मैंने जो जो अब मैं तो कोई
But it's a critical piece of information. अभी दो दिन पहले मोदी जी की बाइडेन जी से बात हुई।
you know, मैंने जो भी मैंने जो कहा अपनी परसेप्शन पे बेस्ड, you know, एक मैं एज एन इंडिविजुअल मेरा एक बहुत ज़्यादा बॉडी ऑफ वर्क रहा है, बीस साल से मैं एज एक प्रोफेशनल रही हूँ।
जी।
कहीं जाने अनजाने में मैं एक you know एक रोल मॉडल बन गई, फेमिनिस्ट बन, कुछ तरह से कई रोल्स मैंने अदा किए हैं, फिल्मों में रहते हुए भी काफ़ी एक्टिविज्म भी किया है।
और क्या कमाल के रोल किए हैं, मतलब क्वीन, तनु वेड्स मनु।
तो तो उसके करते हुए मुझे हो सकता है थोड़ा वक्त लगे एक जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ चलते हैं, लेकिन असेंशियली अगर आप देखें ये देश रहना चाहिए और देश तभी रहेगा जब भारतीय जनता पार्टी इस देश में रहेगी। तो ये हमारे लिए ज्यादा क्रिटिकल है, हमारे अपने ओपिनियन से ज्यादा क्रिटिकल है कि देश रहना चाहिए। देश को अभी जो है सबसे ज्यादा खतरा उन्हीं से है जो जो इस देश के टुकड़े करके जलाने के लिए मतलब कुर्सी मिलनी चाहिए।
किन से? कौन है ये लोग?
विपक्ष,
विपक्ष।
बस कुर्सी मिलनी चाहिए, तो देश को उनसे खतरा है। एंड जैसा मैंने कहा कि if I hurt the cause of Bharatiya Janata Party तो मुझसे ज्यादा दुखी और मुझसे ज्यादा पेन्ड कोई नहीं है।
You sound very sincere when you talk about your party, लेकिन हिमाचल प्रदेश के जो भाजपा के नेता हैं वो बड़े खुश हो जाते हैं कि कंगना को डांट पड़ी, उनको थ्रेटन्ड फील हो रहा है आपकी हिमाचल पॉलिटिक्स में प्रेजेंस से।
पता नहीं आपके कैसे दोस्त आपने रखे हुए हैं हिमाचल में, कौन आपके
मेरे दोस्त नहीं है, दोस्त तो आपके हैं, आपकी पार्टी के लोग हैं।
कौन से डिपेंड करता है आपके दोस्त कौन है।
संकेत आप भी समझ गई, आपकी विस्तारित मुस्कान बता रही है सब कुछ।
देखो हम हम जिस तरह के अपना कंपनी रखते हैं ना, हमें लगता है वही संसार है।
हम्म।
हम इस भ्रम में आ जाते हैं कि वही संसार है, वही हो रहा है, वही हो रहा है। दोस्तियां बदलिए, आप ढंग से लोगों से बात करिए, आपको ढंग की बातें सुनने को मिलेंगी।
तो अनुराग ठाकुर और जयराम ठाकुर को कतई भयभीत नहीं होना चाहिए हिमाचल की राजनीति में कंगना रनौत की प्रेजेंस से।
नहीं, हम कौन होते हैं जब हमारे, देखिए हम आ, हमारे जो शीर्ष नेतृत्व हैं वो बैठे हुए हैं, वो अपने हिसाब से जो भी है जिसको रोल देंगे, और हमें ये लगता है कि जितने लोग हो सके वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े। यही तो हमारी पार्टी की खासियत है। अगर हम भी एक दूसरे से किसी तरह का बैर और द्वेष करने लग जाएंगे कि ये मेरे पापा की है, ये मेरी दादी की है, ये मेरे, तो हम में और उनमें फिर फर्क ही क्या रह गया। हम तो सबको कहते हैं कि आइए आप भारतीय जनता पार्टी से जुड़िए, तो मोर द मैरियर।
हम्म, ये जो ये मेरे पापा की है कह के आपने तंज कसा है ना,
तो फिर हम में और उनमें, हम में और उनमें फर्क ही क्या रह गया।
नहीं ये डबल तंज है, एक आपके विपक्षियों पर, एक पार्टी के भीतर आपके विपक्षियों पर।
अरे देखिए, जैसी परसेप्शन ना वैसे आप हर एक इंटरप्रिटेशन पे भी तो डिपेंड करता है।
जी। आ, वापस हम लोग इमरजेंसी पर आते हैं। How difficult it is Kangana कि आप एक्ट भी कर रही हैं, लीड रोल भी कर रही हैं एंड डायरेक्ट भी कर रही हैं। So how does it work? Shot दिया फिर जाके मॉनिटर पे देखा?
नहीं, it, it works in a very nice rhythm. आप सुबह ये अपना सीन पूरा स्टेज कर दीजिए, मैं अपना काम करने का तरीका बता रही हूँ।
जी।
फिर आप अपने प्रोस्थेटिक के लिए चले जाइए, और मेरा अच्छा खासा टाइम लगता था प्रोस्थेटिक के लिए। मैं पूरे एक्टर से जो है रिहर्सल करके पूरा लाइटिंग फिर अपनी होती थी।
हम्म।
उसके बाद तो फिर टेक्निकली है, छोटे-छोटे हिस्से आपको करते जाने हैं, फिर शूट करते जाने हैं छोटे-छोटे हिस्से।
हम्म।
तो I, I, I found it very seamless.
हम्म। तो बड़ा थोड़ा आप डेविड मेलिनोस्की उनके बारे में बताइए, क्योंकि उन्होंने जो हाँ, चर्चिल का जो गेटअप डिजाइन किया था, and you got him on board.
हम्म। या बड़े कमाल के आर्टिस्ट हैं, क्या कमाल, आंखों में आंसू हो जाते हैं काम देख के, रो देंगे आप। मतलब फ्लेश के पोर से लेके उसके कलर से लेके छोटे-छोटे पैचेस बनाते हैं वो, नोज के, इसके, उसके। ऐसा लगता है कि जैसे एक, एक जो डायमंड तराशने वाला भी उस, इस ज्वेलरी बनाने वाला भी उस हिसाब से नहीं बनाएगा। बहुत क्या कमाल के कलाकार। आई थिंक जैसा आपने कहा कि क्या कभी थकान, क्या कभी किसी कि वो तो तब होना जब आपका मन किसी से भर जाए। ऐसे ऐसे मेरे आर्टिस्ट, ऐसे ऐसे कलाकार, ऐसे direction of photography, Satish ji, Anupam ji, you know, Shreya sir, Mahima ji, क्या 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 कलाकार, हर मैंने बेस्ट टू बेस्ट डिपार्टमेंट लिया, तो उनके साथ काम करके ऐसा लगता है ये जिंदगी छोटी पड़ जाएगी। इतने अच्छे अच्छे कलाकार हैं और इतनी अच्छी कहानियां हैं बताने के लिए, कभी कभी तो लगता है जिंदगी छोटी हो जाएगी। हाँ, बहुत मजा आता है।
नाइस. गाना इसमें है जो दिनकर जी की चर्चित कविता है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है।
जी।
सॉन्ग्स का क्या प्रोसेस रहा इमरजेंसी के?
इमरजेंसी में एक, एक तरह से ना मैंने म्यूजिकल ट्रीटमेंट बहुत सारी जगहों पे दिया है।
ओके।
और एक, एक जैसे कोई फेज है डेढ़ दो साल का हुआ, जैसे मान लो ये आंदोलन ही हुआ या
हम्म।
बांग्लादेश का जो वॉर था वो हुआ। तो उन चीज़ों को मैंने एक म्यूजिकल ट्रीटमेंट दिया हुआ है। तो कहीं के बार मेरे एक्टर वैसे ज़्यादा तो नहीं, एक दिन मिलिंद जी आ गए, कहते मैंने क्यों गाना गा रहा है? <laughs> कहा सर मैंने भी तो गाना गा सकता है ना। तो कहते Kangana what are we doing? मैंने कहा आप करिए। तो फिर when he did it, he
Sam Bahadur is singing.
Sam Bahadur Singh, Atal ji singing,
हाँ, नहीं वो तो कविताएँ पाठ करते ही थे।
Atal ji singing, Atal ji सारे singing, why can't you have a musical representative?
Creative liberty
See, मुझे लगता है कि आप कहानी अपने हिसाब से बताइए, आप कहानी बता रहे हैं, आपको you should have that freedom. हमें कोई जरूरत नहीं है हॉलीवुड के फॉर्मेट में बनने की, हम लोग बड़े गाने गाने वाले बट पोइटिक लोग हैं। तो poetry, song, music, interpretation, हाँ वेरी एसेंशियल पार्ट ऑफ पांच गाने मेरी फिल्म में और एक से एक बेहद सुंदर गाना है।
very essential part. किसने लिखे हैं?
मनोज मुंतशिर जी ने लिखे हैं, जीवी प्रकाश जी ने उनको गाना म्यूजिक दिया है, बहुत सुंदर गाने।
इंटरेस्टिंग। आप गानों की बात कर रही थी तो मुझे आपकी डेब्यू फिल्म याद आ गई, गैंगस्टर, म्यूजिकल हिट।
हाँ बहुत सुंदर गाने थे गैंगस्टर। हाँ ब्यूटीफुल।
आपको ये रोल कैसा कैसे मिला, इसको लेके बड़ी कहानियां चलती हैं। एक कहानी अनुराग बसु ने कैफे में देखा, दूसरी कहानी चित्रांगदा को कास्ट किया गया था पर वो शिफ्ट हो गई तो मना कर दिया। तो हमने सोचा कि आज आपसे पूछ ही लें, सारी अफवाहें एक तरफ, सच्चाई एक तरफ।
कॉफी मिलेगा कि मुझे?
अरे बिल्कुल मिलेगा भाई साहब, लेकिन वो संकोच कर रहा था कि बीच फ्रेम में ना आ जाए।
वही मैं देख रही हूँ, मैंने कहा ले।
हाँ आइए आइए
तो हमारे जो डायरेक्टर हैं अनुराग बासु, उन्होंने एक हिट फिल्म बनाई थी उससे पहले मर्डर, और एक नई फिल्म बनाने के के लिए नई हीरोइन ढूंढ रहे थे।
जी।
तो हम मैंने काफी ऑडिशंस दे रही थी उस टाइम, लोखंडवाला में बहुत खोज चल रही थी उनकी हीरोइन के लिए।
अच्छा, आप मुंबई शिफ्ट हो गई थी तब दिल्ली से?
तो मुझ तक भी पहुंच, हाँ हाँ मैं मुंबई शिफ्ट हो गई थी, तो मुझ तक भी खबर आई और मैं जो है उनकी जुहू का एडिटिंग रूम है, मैं वहां गई ऑडिशन देने के लिए।
अच्छा।
हाँ तो अनुराग वहां पे था, उसके साथ एक दो एडिटर था और कुछ थे। तो मुझे मुझे याद है टेबल पर चेयर बैठा था, कहता आ जाइए यहाँ बैठिए। तो ही सर मुझे आपके फोटोज मिले हैं और आपको एक दो चीजें करिए आप। तो उन्होंने मुझे थोड़ा ड्रंक होने को कहा, कहते थोड़ा ड्रंक होके ये डायलॉग बोलिए।
हम्म
तो फिर मैंने वो करके दिखाया, तो there were two three people capturing me. फिर उन्होंने कहा रोक के दिखाइए, फिर मैंने रोक के दिखाया, वो दो तीन उन्होंने एक्सप्रेशन में, फिर डायलॉग्स मुझसे बुलवाए। फिर उसके बाद मुझे भेज दिया, तो मुझे मेरे आ, मुझे फोन आया उनका, उन्होंने मेरा नंबर ले लिया था, फोन आया, कहते ठीक है तुम यू गॉट द जॉब, हो गया तुम्हारा जॉब।
हम्म।
तो मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने कहा यार काम मिल गया मुझे। फिर उसके बाद दो तीन दिन बाद मुझे फिर से उसका फोन आया अनुराग का, कहता तेरी नौकरी गई। मैंने कहा क्यों? कहते भट्ट साहब नहीं मान रहे। तो मैंने कहा अच्छा। कहते वो कह रहे हैं लड़की बहुत छोटी है इस रोल के लिए, सिमरन के रोल के लिए बहुत छोटी, एज में छोटी है, हद बहुत ज्यादा छोटी है ये।
छोटी इन द सेंस एज में छोटी है। हम्म।
और सिमरन एक वो महिला है जो जिसका एक इतिहास है, उसका फेस पे भी वो मैच्योरिटी होनी चाहिए, उसका एक इतिहास, उसका एक बच्चा है जो हमें बाद में पता चलता है। She is a mystery, ये तुम कहाँ से ले आए इसको, ये तो छोटी बहुत है। तो उन्होंने कहा कि चित्रांगना को तेरा रोल मिल गया। तो अब मुझे ये बातें समझ नहीं आए, क्या इतिहास क्या कुछ, ठीक है गई नौकरी गई, हम फिर से और ऑडिशन दे रहे हैं। फिर दो तीन दिन बाद फिर से आया, तो कहता Anurag is is a very funny kind of a person.
Hmm.
Anurag is a very funny, तो he used to call me Kangu Mangu Changu.
Kangu Mangu Changu, cute.
I was very, I was also very kiddish that time ना। कंगू मंगू चंगू, तेरी नौकरी फिर से मिल गई तुझे। I said अब अब क्या हुआ, क्यों मुझे नौकरी मिल गई? कहते वो चित्रांगना फोन नहीं उठा रही हमारे किसी के भी, एंड शायद जो भी उनके पर्सनल रीजंस होंगे, तो you know she is not doing this. तो मैंने कहा ठीक है। तो इसी तरह से मुझे फिल्म मिली थी।
वो जो कैफे में पर्ची भेजी अनुराग बसु ने, वो सब कहानियाँ हवा हवाई हैं, मुंबई में बहुत चलती हैं सब कहानियां।
इस इनके जैसे पीआर होते बड़े क्रिएटिव होते हैं वो, और इस तरह की कहानियां
मांडवी सोच रही है मैं तो यहाँ बैठ के तुम्हारी फिल्म प्रमोट करवा रही हूँ, मुझे लपेट दिया। तो ये पीआर वाले ऐसी बदमाशी करते हैं।
पीआर वालों की भी देखिए, अब उनको भी क्या बोलेंगे कि एक लड़की हमने ढूंढी है, वो मुझे लॉन्च करने की कोशिश कर रहे थे। I don't think they they had any bad intention. वो चाहते थे कि हर हम, हम मैंने भी नई लड़की को लॉन्च किया। और आपको पता है एज अ प्रोड्यूसर आप क्या चाहते हैं अपने नए टैलेंट, आप ये चाहते हैं कि भाई बवाल मच जाए, हमारी लड़की है तो बवाल मच जाए, आप ऐसे चाहते हैं, आपकी इंटेंशन होती है कि छा जाए हमारी फिल्म।
हम्म।
तो उनकी होगी कि हमने ऐसा एक, एक नगीना ढूंढा है भाई, तो ये इस तरह की, इस तरह की उनकी इंटेंशन थी। बाकी ऐसे आई डोंट सी कि हमें एक लड़की मिली और अनुराग ने बोला यही मेरी हीरोइन है, और मैंने पर्ची भेजी और वो करली बालों वाली लड़की वहां से जो स्माइल दी और हमने कहा रातों रात उसको हीरोइन बना दिया, वो सब ठीक है।
कहानियाँ ऐसी फ्लोट की जाएं कि वाह साहब,
एक था वो नैरेटिव, मैंने how how does it affect me, doesn't affect me in any way. मुझसे क्या
पर इस तरह की कहानियां फ्लोट करवाई जाती हैं फिल्म की रिलीज से पहले।
कई तरह की कहानियां पीआर को, जिससे कि एक चर्चा बने, एक लोगों को आकर्षण पैदा हो चीज को लेके।
हम्म, आप जब गैंगस्टर के ऑडिशन की बात कर रही थी तो आपने कहा अनुराग बसु ने आपसे कहा कि ड्रंक का रोल करो, इसका रोल करो। अक्टूबर 2013 में आपने फिल्म फेयर मैगजीन को एक इंटरव्यू दिया था। जब आप 17 साल के होते हैं तो रेव पार्टीज में कूद जाते हैं, ये जानने के लिए वहां क्या होता है। सितंबर 2020 हिंदुस्तान टाइम्स को इंटरव्यू। जैसे ही मैं अपने घर से भागी, कुछ वर्षों में फिल्म स्टार बन गई और फिर ड्रग एडिक्ट भी।
एडिक्ट तो नहीं मैंने कहा होगा।
Ma'am I am quoting verbatim, एक भी अक्षर इधर से उधर नहीं है, इसीलिए मैं महीना, साल और पब्लिकेशन।
देखिए क्या होता है ना कि जब आप अपने फैमिली में होते हैं ऑब्वियसली आप बड़े ही एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में होते हैं।
जी।
फैमिली तो आपको प्रोटेक्ट करती है पूरे तरीके से, लेकिन जब आप पूरी तरीके से फ्री हो जाते हैं तो it will be futile to say कि you were not faced with हर तरीके की जो है आप पे जो है माहौल में आप नहीं गए हैं। That's precisely why you left home, because you आप आप एक्सप्लोर करना क्या है दुनिया, क्या है अच्छा, क्या है बुरा, क्या है यार, इतना मतलब बाहर मत निकलो, ये मत, क्या है, क्या ये माजरा क्या है। और आप बिकॉज अगर आप वैसे फ्री स्पिरिटेड हो तो आप हर वो जगह जहां पे अलार्मिंग है, इंट्रीगिंग है, क्यूरियोसिटी है, डार्कनेस है, ब्यूटी है, हर चीज आपको इंट्रीग करती है और आप उसकी तरफ खींचते जाते हो, यू नो।
हम्म हम्म
तो यस, आई वाज डूइंग, जब मैं रो, रोल करी थी गैंगस्टर, अल्कोहलिक, वो लम्हे, bipolar, schizophrenic, fashion, cocaine addict, you know, drug withdrawals, वो मेरा एक फेज था जहां में से कुछ ये जो चीजें हैं एज अ मेथड एक्टर कह लीजिए, या एक बिकॉज आपका वो इतना, आप इतने यूथफुल हैं, आप इतने यंग हैं कि आप किसी को भी जज नहीं करते हैं।
hmm hmm You tend to experiment and experience.
Experience, चार रेडी खड़े हुए हैं, सिगरेट पी रहे हैं, ये क्या है, बताओ, दिखाओ क्या है ये, because you are so open minded ना, दैट्स व्हाई यू यंग।
Hmm
आज अगर आप सोचे कि मैं कंगना जिस तरह से मैं हूं और जिस तरह से मेरी धारणाएं हैं जीवन को लेके, जितना, तो क्या मुझे वो सक्सेस मिल सकता है जो ब्रेक थ्रू मुझे मुझे नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि अब मुझ में वो क्वालिटी मिसिंग है।
hmm
यू गेटिंग इट ना?
hmm
जो एक जो एक पंद्रह सोलह साल के बच्चे में जो मासूमियत है ना, मैं क्या जाऊंगी उस अंधेरे कोने में जहां कुछ गलत हो सकता है, मैं क्यों जाऊं? अब मैं बहुत समझदार हूं। आर यू गेटिंग इट? अभी मैं बहुत समझदार हूं, मुझे पता है वो रेव पार्टी है, अभी नहीं जाऊंगी, लेकिन तब जाऊंगी। That's why I became Kangana Ranaut, क्योंकि वो मुझे इंट्रीग करता और मैं डरती नहीं हूं। क्या है ये ड्रग्स, क्यों करते हैं, क्या होता है। एक एक जो फैशन में मैंने मॉडल का रोल प्ले किया,
जी,
वो रोड पे स्ट्रैंडेड थी वो, हाँ रोड पे स्ट्रैंडेड थी वो।
That was your first national award as well. Hmm.
क्या होता है, क्या होते विड्रॉल्स, तो ये सब जानने के लिए जिस तरह की मनोदशा और मनो स्थिति से मुझे जाना था, उसके लिए ऑफ कोर्स मैंने कुछ, No no, I didn't experiment with any drugs.
Hmm. You experimented all the drugs?
I just did my research, I met people, I spoke to them and I did my research. But आप ये क्यों कह रहे हैं कि आपने you did drugs और आप ये क्यों नहीं कह रहे कि एक अकेली लड़की पंद्रह साल की उम्र से घर से निकलती है एंड she had मतलब उसके पास शानो शौकत पैसा एक्सेस एवरीथिंग है but she doesn't become an alcoholic she doesn't become a drug addict she doesn't become an item girl she doesn't become a high society prostitute she doesn't become so many things that the world wanted to make her.
हम्म। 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 hmm. hmm. Hmm.
So many things that the world wanted to make her. She doesn't become that.
Hmm.
She becomes this person. उस पर फोकस कराइए ना आप यूथ को, वो बताइए ना। भटकने के लिए तो कई लोग हैं, मगर लाइफ आपको भटका नहीं सके।
हम्म।
वो वो यूथ को आप वो दिख, आप कहते हैं ना, यूथ कहते हैं ना, नहीं मुझे हो गया और मुझे हो गया और मुझसे बस फिसल गया तो मेरे को एडिक्शन हो गई, ये सब।
भटक के संभलना।
तो आप इस तरह का एग्जाम्पल दिखाइए कि भाई without parent a child, teenager child without parent, having access to money, having access to people who don't, जो कि आपको देखते भी नहीं है वो काम करने के तरीके से, नीचा सोचते भी नहीं है, वो खुद वैसे हैं और आपको इज्जत देंगे।
hmm. हम्म।
अगर आप उस तरह के काम करेंगे तो इज्जत मिलेगा।
हम्म।
You know, आप समझ रहे हैं ना कि माहौल क्या है हमारे गाँव में और इसमें जगह पे तो हो सकता है आपको जज करे, पर आप उस माहौल में हैं जहाँ आपके और दोस्त बनेंगे, ड्रग्स करेंगे तो और दोस्त बनेंगे, शराब के नशे करेंगे तो और दोस्त बनेंगे, फ्लैश ट्रेड करेंगे तो और दोस्त बनेंगे, किसी की कीप बन जाएँगे तो और दोस्त बनेंगे, और you know high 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 profile बन जाएँगे तो और दोस्त बनेंगे। फिर भी वो लड़की doesn't become any of this. I think that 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 वो मेरी जर्नी को ज्यादा सिग्निफाई करता है ना, वो मेरी जर्नी को ज्यादा रिप्रेजेंट करता है, I feel.
कंगना, हम जब भी आपके इंटरव्यूज देखते हैं या अभी भी मैं आपका जवाब सुन रहा हूँ, दैट मेलनकली इज देयर कि घर छूटा और परिवार छूटा एक वक्त के लिए, because probably they were not approving what you were doing. How was that phase? और वो टिपिंग पॉइंट का वो जर्नी कैसे शुरू हुई जब श्री अमरदीप रनौत जी ने कहा हो कि नहीं भाई अब तुम तुम्हें अपने मन से करना है, तुम्हें डॉक्टरी नहीं करनी है? क्या था उनका, क्या एक्सपेक्टेशन था फैमिली का? और you were in Chandigarh, DAV Chandigarh back at that time, please tell us about that phase.
Yes. देखिए, मुझे honestly I don't see it as a melancholic phase. I was tremendous energy, tremendous energy जो आप घर पे नहीं रख सकते। आप घर पे रखना मुझे तो पॉसिबल नहीं था, किसी भी माँ बाप के लिए पॉसिबल नहीं था।
हम्म। कहाँ रहती थी आप? हम्म। तब आप मंडी में थी, चंडीगढ़ में थी?
नहीं, मैं तो मंडी में थी, बट एक ऐसा फेज मेरी जिंदगी में आया, जैसे एक बीज फूटता है ना, उसमें से एक प्लांट निकलता है, एक ग्रोथ में आपका एक फ़ेज़ आता है।
हम्म। हम्म।
बचपन में आ, मैं बहुत ही ज़्यादा आज्ञाकारी बहुत आज्ञाकारी हाँ हद से ज़्यादा।
अच्छा।
मेरे एग्ज़ाम्पल दिए जाते हैं सब जगह उसको देखो कितने आठ अठारह घंटे पढ़ती है और इतनी ओबीडियंट है वेरी ओबीडियंट
अब अनुराग की तरह घर वालों ने भी कुछ नाम रख दिए थे क्या? जैसे अनुराग ने है कंगू मंगू चंगू। घर वाले क्या बुलाते थे?
छोटू छोटू।
छोटू। अच्छा रंगोली बड़ी है आप छोटे हैं तो।
मैं छोटी हाँ छोटी बेटी।
हाँ। पर अक्षत तो उससे भी छोटा है तो उसको छोटू नहीं बोलते।
तो मेरे बाद हुआ ना उनको क्या पता एक और होगा। <laughs> I think नहीं होगा पता भाई उसको छोटू नहीं बोलते उसको रिशु बोलते हैं।
ओके।
वहाँ पे है हिमाचल में है दो तीन नाम रखने का प्रचलन है छोटा मोटा और उसका मेन नाम से कोई लेना देना नहीं होता।
हम्म।
अब जैसे अक्षत का नाम ऐसा कुछ सोचेगा कि ऋषि होगा तभी उसको ऋषु बोलते हैं। नहीं उसका नाम अक्षत है वो ऋषु है ऐसे होता है।
हम्म। कंगना है छोटू है।
छोटू ऐसे रखा हुआ है।
हम्म।
तो तो था बट एक फ़ेज़ मेरी ज़िंदगी में ऐसा आया I was just I was swept by it totally swept by it मैं मतलब ओशो पढ़ती थी छोटे बचपन में चौदह साल के बचपन में सारी गालिब की गजलों से लेके सब too much fertile mind too much नहीं नहीं हॉस्टल में।
हम्म। Mandi में ही। चंडीगढ़ में।
हाँ चंडीगढ़ में। मुझे लगा कि शायद फिफ्टीन जब मैं गाँव में थी तो मुझे लगा शायद मुझे एक अच्छे एजुकेशनल सेंटर में जाना है।
डीएवी सेक्टर टेन पंद्रह।
और मैं बहुत मतलब I was मैं एक अलग टाइम मुझे लगा कि मुझे एक बड़े एजुकेशनल सेंटर में लेकिन जब मैं शहर में आ गई मेरे लिए मैं काफ़ी नहीं था। मेरे लिए कुछ भी काफ़ी नहीं था।
हम्म।
मेरे लिए कुछ भी काफ़ी नहीं था। और कोई भी नहीं समझ पा रहा था कि मुझे चाहिए क्या। सबसे ज़्यादा मैं भी नहीं समझ पा रही थी कि मुझे चाहिए क्या।
हम्म।
मेरे लिए कुछ भी कुछ भी काफ़ी नहीं था। मेरे लिए मैं मैं अलग ट्रिप पे थी, बिल्कुल अलग ट्रिप।
क्या ट्रिप थी वो?
बस। अगर उस टाइम स्वतंत्रता नहीं मिली होती, स्वतंत्रता सेनानी बन जाती।
हम्म
फुल रेवोल्यूशनरी मर जाएँगे।
ये आपने स्वतंत्रता का ज़िक्र किया तो मुझे आपका
ओहो, अभी उस तो स्वतंत्रता मिली हुई कुछ so all I am saying is कि उस टाइम पे अगर स्वतंत्रता नहीं मिली होती तो रेवोल्यूशनरी बन
नहीं नहीं मुझे आपका वो बयान याद आ गया एक टीवी इंटरव्यू में कि स्वतंत्रता तो 2014 में मिली।
अब पता क्या है? लोग तो इतने ज्ञानी हैं, ठीक है, ये उनको दो टू ब्रेन सेल्स हैं।
हम्म।
अब वो उस अपने उसमें ओपिनियन देते हैं।
हम्म।
हमारे लिए आप देखिए 2004 में मैं इंडस्ट्री में आई।
जी।
उसके बाद में मुझे और अब आपके इंटरव्यू इतने इंटरव्यू निकाले वैसा भी कोई निकाले जब मैंने उसमें लिखा हुआ है बताया हुआ है कि मुझे लोग यहाँ तक कहते हैं कि तू बहुत अच्छी एक्ट्रेस है बॉलीवुड में तेरा कुछ नहीं होने वाला। यहाँ तक कि ये सुन सुन के मैं इतना तंग आ गई थी इतना तंग आ गई थी। और आपको ये पता होगा ये भी मैंने कही कि मैं अमेरिका चली गई।
अच्छा।
जी।
कब?
2009 में, 10 में मैंने वहां पे कैलाबेसिस करके मैं जाके अपने जो भी जो भी रोल मुझे मिल रहे थे।
You shifted to LA.
हाँ जी, मैंने घर ले लिया वहां पे।
ओके.
इस देश ने मुझे मतलब उल्टी कर दी मेरी, जो यहाँ पे उस टाइम पे सब अच्छे लोगों की होती थी ना उल्टी, ये देश रख नहीं पाता था उन लोगों को।
हम्म।
मुझे ये कहा जाता था you are too good an actress, तुम्हारा यहाँ कुछ नहीं होने वाला।
कौन कहता था ये?
ऐसा मुझे एक बहुत बड़े हीरो ने भी कहा हुआ है।
किसने?
मैंने I don't want to name that person, but he no but he only meant well.
आप खुद बड़ी हीरो हैं।
He said तुम क्या करोगी यहाँ पे, you are too good an actor, क्या बनोगी तुम, you should be like Katrina, you should be like those who who look like they they can be in a family. तुम क्या फैशन में क्या इतना एक्टिंग करके क्या करना चाहती हो? In fact he even took names of very good actors, कहते वो बनना है तुम्हें, वो बनना है, क्या है उनसे अच्छा तो बेटर तुम कुछ ना करो। So that person just being very honest.
इतनी उत्सुकता बिल्ड कर दी है ना आपने अब तो कि कौन है ये महानुभाव।
तो आई वेंट टू, नहीं तो मुझे किसी ने रोका नहीं, मुझे किसी ने नहीं रोका।
हाँ।
जा रहे तो जाओ, भाड़ में जाओ। ऐसा नहीं कि मेरे पास कोई दस मेकर है कि भाई आप चले जाए तो हमारी इंडस्ट्री में इकलौती अच्छी एक्ट्रेस चली जाएगी, जी नहीं। फिर obviously as a Asian face मेरा तो क्या ही होना है हॉलीवुड में, मैंने कहा फिल्म मेकर बन जाती हूँ। तो ब्रिल्स्टीन करके वहां पे एक बहुत बड़ी एजेंसी है, मैंने उसको कांटेक्ट किया।
हम्म।
उन्होंने, मैंने एक शॉर्ट फिल्म्स बनाए, मैंने एक स्क्रिप्ट, एक ऑस्ट्रेलियन राइटर के साथ स्क्रिप्ट लिखी,
ओके।
एक स्क्रिप्ट लिखी जिसपे मैंने काम शुरू किया।
हम्म।
और मीनवाइल ये सब करने के लिए मुझे कुछ जो फंड्स चाहिए थे वो मैं कुछ फिल्म करके कर रही थी। तो उस टाइम पे मैंने एक फिल्म करी क्वीन, वो आई कब?
हम्म।
2014 में।
हम्म।
समझ रहे हैं आप? भाई एक इंसान का भी तो कुछ एक्सपीरियंस है ना, आप उसको गाली गलौज देके साइड ही कर रहे हो।
हम्म।
मैं ये नहीं कहती कि आपकी कुछ अलग में, मेरा भी तो उसको भी तो डिस्काउंट मत करो ना, मुझ मेरी भी तो सुनो।
हम्म।
नहीं, चार गालियां देके साइड, हर एक को आप चार गालियां देके साइड करोगे तो आपको जिंदगी में उसका पर्सपेक्टिव कैसे समझ आएगा।
हम्म।
वो फिल्म आई 2014 में।
हम्म।
2014 में वो फिल्म ऐसी आई जैसे कि मानो एक सैलाब हो गया हो, पूरा देश एक तरफ हो गया और वो फिल्म एक तरफ हो गई।
हम्म।
पूरे देश ने बोला इन सबको हटाओ, ये जो आइटम नंबरें करती हैं इन सबको हटाओ, ये लड़की और ऐसी फिल्में हमको देखनी है जहां पे लोग एक्टिंग करें, हमारी कहानियां, आपकी कहानियां, छोटे शहरों की कहानियां, छोटे लोगों की कहानियां, घर की बेटियों की कहानियां, कंडक्टर की कहानी, ड्राइवर की कहानियां ऐसे बताएं।
हम्म।
और हमारे नेता कौन बने? नरेंद्र मोदी, चाय वाला।
हम्म।
एक ऐतिहासिक घटना है ये, हर फील्ड में हुई है भाई, हर फील्ड में हुई है ये ऐतिहासिक घटना। उससे पहले गोरे, जब मैं इंग्लैंड से आया तो यहाँ बहुत गरीबी देखा, ऐसे लोग थे हर जगह, हर फील्ड में थे। आप मानना ही नहीं चाहते, किसी का पर्सपेक्टिव सुनना ही नहीं चाहते। मेरी जिंदगी है, ये मेरी वास्तविकता है। आप मुझे चुप नहीं करा सकते, आप मेरी जिंदगी को झूठ नहीं बोल सकते हैं। मेरी जिंदगी, मुझे आजादी 2014 में मिली है।
अच्छा, that's what you meant.
Yes, अभिव्यक्ति की आजादी मुझे मिली है। मेरे को देश निकाला हो गया था just because I was too good. Her doctor, हर इंजीनियर, हर ईमानदार इंसान को इस देश ने निकाला दिया है 2014 से पहले, और आप भी जानते हैं। लेकिन अब इस देश में हम लोगों की कदर है। और मैंने सबसे पहले वो फ्लैट बेचा अपना वहां पे कैलाबेसिस में।
So was there any
मैंने कहा बेचो इस फ्लैट को, यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इटालियन गवर्नमेंट गई, मुझे आजादी मिली है।
hmm hmm वाह। हम्म।
मुझे देश, मेरा अपना देश छोड़ के जाना पड़ा। Why? Because I am too good. बताओ ये कोई तरीका है? ये कोई, ये कोई तरीका है देश छोड़ने का?
तो क्या आप ये कहना चाह रही हैं कि जिसे आप इटालियन सरकार कह रही हैं, यूपीए सरकार ने आपको विवश किया देश छोड़ने के लिए?
बाबा छोटा मत बनाइए मेरी बात।
मैं नहीं समझ पा रहा हूं ये चीज। व्हेन यू आर सेइंग कि देयर वाज ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट्स, इंडस्ट्री के ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट्स थे, क्या था ऐसा?
अरे आप जानते हैं ना अमेरिका में सारे भारतीय डॉक्टर लीड करते हैं, आप जानते हैं ना? हमारे पास अभी इतने एम्स हैं, हमारे पास डॉक्टर्स नहीं है, आप जानते हैं ना?
हम्म हम्म।
एक सिस्टम है, करप्ट सिस्टम था वो, करप्ट सिस्टम था वो। आज आपने वो देखिए ना, जो फिल्म रॉकेट मैन बनाई है, हर साइंटिस्ट को, हर डॉक्टर को, हर एक्टर को, रॉकेटरी, रॉकेटरी
जी, रॉकेट बॉयज यू मीन? जी, सोनी लिव पे है जो सीरीज है।
नो,
अच्छा, माधवन वाली, नंबियार वाली, जी जी, या माधवन वाली।
the scientist यस। तो उनकी कहानी, उनसे पूछे उनको कब आजादी मिलेगी, उनका एक अलग ईयर होगा।
हम्म हम्म
उनके साथ में क्या दुर्दशा की गई उनकी, किसने की?
हम्म
आज देश में टैलेंट की कदर है।
हम्म।
आज लोग भारत में हमारे कितने स्टार्टअप्स हैं, हमें अपने आइडिया लेके बाहर नहीं जाना चाहता just because this country can't do justice. मैं यहाँ पे हूं, मैंने घर ले लिया था अमेरिका में, घर ले लिया था मैंने।
पर आप कह रही हैं कि अब ब्रेन ड्रेन नहीं हो रहा है, आपने एम्स का जिक्र किया, पर एम्स में तो अभी भी डॉक्टरों की कमी है।
तो दस साल ही है ना, कितने कितने प्रोड्यूस करेंगे?
साइंट
पर एम्स बनाए तो, तो करेंगे, प्रोड्यूस भी करेंगे हम।
हम्म।
दस ही साल तो हुए हैं, कहाँ साठ साल की दरिद्रता, कहाँ ये दस ही साल।
अच्छा, जब आप दस साल कहती हैं तब आप अटल बिहारी वाजपेयी जी के उन्नीस सौ अंठानवे से 2004 के छह साल के कार्यकाल को छोड़ देते हैं आप लोग?
नहीं नहीं, बिल्कुल। आज देश में
तो दस साल बोलते हैं, वो छह साल जोड़ते ही नहीं है।
देखिए, आज देश में अगर गांव में जगह जगह सड़क है अटल जी की वजह से, जगह जगह सड़क है।
हम्म।
इन लोगों ने तो एक किलोमीटर की सड़क नहीं बनवाई थी। अटल जी ने बहुत काम किया है ग्रामीण लोगों के लिए, अटल जी ने बहुत काम किया है। और सबसे बड़ा काम तो ये किया कि भारतीय जनता पार्टी की जनता पार्टी की नींव रखी है, तो उनको हम कभी वो नहीं कर सकते। बट एक, एक
तो सोलह साल नहीं बोलते ना, दस साल बोलते हैं कि जैसे 2014 के बाद ही चीजें हुई।
देखिए, मैं हमेशा ये कहती हूँ ना, आज आप जब मुझे पूछते हैं कि आपकी पार्टी ये कहती है और आप ये कहते हैं, आप मुझे पूछते हैं, तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि अटल जी वो is the most loved leader, ठीक है, कोई उनके बारे में ना अपक्ष विपक्ष के, लेकिन वोट नहीं देंगे।
जी। हम्म।
मुश्किल से सरकार चलाई उन्होंने एक टर्म, मुश्किल से, वोट नहीं देंगे। तो इसलिए हमें ये भी समझ आता है और हमारे इतिहास ने हमें ये भी समझाया है कि देश प्रेम है और राजनीति भी है।
सिर्फ मोस्ट लव्ड बन के नहीं रहना है, वोट भी लाने हैं,
नहीं, मोस्ट लव्ड नहीं, you should be tactful.
जो कि नरेंद्र मोदी हैं।
Well, I think he is a perfect leader, he is a perfect leader.
क्या वजह रही कंगना जी, जैसे 2014 में भाजपा को अपने दम बहुमत मिला, 2019 में तो 300 पार हुआ, इस बार संख्या कम रह गई, एनडीए की सरकार बनी, आप अब नेता भी हैं और आप खुद भी जीत के आई इसी सदन में, तो आपने भी अपना, चूँकि आप बहुत एनालिटिकल अप्रोच रखती हैं, आपके हिसाब से कहाँ कमी रह गई?
नहीं, कोई कमी नहीं रही, जितनी योजनाएँ इन्होंने की है, जितना काम किया है,
फिर जनादेश क्यों नहीं मिला वैसा?
ये ऐसा नहीं होता है। जनादेश भी मिला है, सरकार है हमारी, आप तो ऐसे कहते हैं हमारी सरकार है,
नहीं, मैंने तो खुद ही कहा एनडीए की सरकार है पूर्ण बहुमत के साथ, भाजपा की सीटें क्यों घट गई?
जनादेश भी मिला है। लेकिन देखिए क्या होता है ना कि अगर आप कुछ भी, अगर आपका मकसद ये है कि बस देश में आग लगा देंगे, बस सीट चाहिए, ऐसा नहीं होता।
हम्म।
तो आपको एक शॉर्ट टर्म सक्सेस मिल जाएगा आपको, है ना, शॉर्ट टर्म सक्सेस मिल, झूठ फूट जो सामने आए वही जो भी है वो बोलो, जैसे भी है, तो ठीक है, आपको शॉर्ट टर्म सक्सेस मिल जाएगा।
किसने आग लगाई है?
मेरे खुद के इलेक्शन में
हम्म,
एक दिन पहले आ रहे हैं, डेढ़ लाख हम युवाओं को दे देंगे, आठ हजार महिलाओं के अकाउंट में, कुछ भी, मतलब कुछ भी, जिनका कोई सर पैर ही नहीं है।
हम्म,
हमारे इस लाइन में भी हमने ऐसी लड़कियाँ देखी हुई हैं, they just want to be successful, चाहे at any cost, whatever it takes.
hmm,
वैसे भी है, होता है क्या उनको सक्सेस नहीं मिलता? मिलता है उनको सक्सेस, लेकिन उनकी क्या दुर्दशा होती है। क्या शॉर्ट टर्म सक्सेस इन्होंने पा लिया, नो प्रॉब्लम, लेकिन इनके मंसूबों में, इनके इरादों में देश इनको कामयाब नहीं होने देगा, बिल्कुल कामयाब नहीं होने देगा। अभी भी जाति के करके जो आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, देश समझ रहा है कि ये ये किस डायरेक्शन में देश को, ये मैं कह रही हूँ, इनकी जो करतूतें हैं ना राहुल जी, सदा ही ऑपोजिशन में बैठेंगे ये, सदा, हमेशा हमेशा के लिए।
हम्म, हम्म। क्या स्टैंड है आपका जातिगत जनगणना पे?
मेरा वही स्टैंड है जो योगी जी ने कहा, सा, साथ रहेंगे नेक रहेंगे, बटेंगे तो कटेंगे।
नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल भी नहीं।
हम्म,
हम पता ही नहीं कौन सा एक्टर की क्या जात है, कोई पता नहीं, कुछ पता नहीं, मेरे मेरे आसपास के लोगों के कोई जात का कुछ पता नहीं, पता ही नहीं।
हम्म।
क्यों पता करना है भाई, क्यों पता क्यों करना है? आज तक नहीं पता कि अब क्यों करना है।
फिर आप अफर्मेटिव एक्शंस कैसे लेंगे?
एज इन
जैसे मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई, काका कालेलकर कमीशन की रिपोर्ट आई थी, समाज में कौन पिछड़ा है।
जातियां बनाइए, आप जातियां बनाइए। आपको हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक दिया है कि गरीब, किसान, महिलाएं, तीन जाते हैं ना आपके पास।
प्रधानमंत्री जी ने रोहिणी कमीशन भी बनाया।
पर मैं आपको कह रही हूँ ना, आप आप गरीबों का उद्धार करना चाह रहे हैं ना, कि अमीरों का ही जाति के नाम पे बार बार उद्धार करते रहेंगे, करते रहे, करते रहेंगे।
जी।
नहीं, गरीबों का उद्धार कीजिए ना।
हम्म
गरीब, महिलाएं, पिछड़ा हुआ वर्ग है महिलाएं, और किसान जो सबका पेट पाल रहे हैं।
हम्म हम्म।
तीन जातियां हैं, इसके अलावा चौथी कोई जाति नहीं होनी चाहिए। अगर आप मेरा मत पूछ रहे हैं, लेकिन अगर आप ये पूछ रहे हैं इसने ये कहा, उसने वो कहा, उसने कहा, देखिए आई, हाँ, तीन तीन जातियां हैं, गरीब, महिलाएं और
नहीं नहीं, मैं तो कंगना रनौत क्या कह रही, मेरी आपको सुनने में दिलचस्पी है। हम्म। पर जो एनसीआरबी का डेटा आता है, दलितों पे अत्याचार होता है, घटनाएं बढ़ती हैं, इसलिए क्योंकि वो दलित हैं या आदिवासियों के खिलाफ अत्याचार होता है, तो जब आपके जन्म की जात की,
तो वो गलित, तो दलित पहले, मतलब वो वो गरीब भी है ना, जो जिस जिस
हाँ, पर उन पे अत्याचार इसलिए हो रहा है क्योंकि वो दलित हैं, क्योंकि वो पिछड़े हैं, क्योंकि वो अल्पसंख्यक, क्योंकि वो आदिवासी हैं, उनकी जन्मगत पहचान की वजह से।
तभी तो तभी तो हमारे तभी तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो है पहले जब राम कोविंद जी आए, पहले दलित राष्ट्रपति वो बने, है ना।
दूसरे के आर नारायणन पहले थे,
Sorry for my misinformation. हमारी जो आदिवासी जो महिला बैकग्राउंड से आई, तो yes, why don't we see these examples, why don't we see these examples?
महामहिम Draupadi Murmu।
आज जो हर जो महिलाओं के प्रति जो इतनी वायलेंस हो रही है, महिलाएं आर वो पिछड़ा हुआ वर्ग है। मैं तो ये मानती हूँ महिलाएं पिछड़ा हुआ वर्ग है।
हम्म, बिला शक महिलाएं तो उनके लिए तो उनके उत्थान के लिए।
हर जगह उनके लिए इतनी वायलेंस उनके अगेंस्ट हो रही है, उनको कैसे हम अपलिफ्ट करेंगे?
हम्म,
क्या उनको जाति के आधार पर हम अपलिफ्ट करेंगे? तो फिर बाकी जो रह गए तो फिर तो स्वर्ण रह गए तो उनकी महिलाओं का रेप कर दे, उनको मार दे? नहीं ना। महिलाएं जो हैं वो पिछ महिलाएं पिछड़ा हुआ वर्ग है, उनका उनका उद्धार
लेकिन महिलाओं में भी जो दलित महिलाएं वो अतिरिक्त पिछड़ी हुई है ना, ये तो आप मानेंगी ना,
तो क्या करेंगे? मतलब आपका कहने का मतलब है कि सिर्फ उन्हीं को प्रोटेक्शन देंगे?
ये तो कभी कोई नहीं कहेगा।
तो फिर मैं तो फिर वही कह रही हूँ ना मैं,
पर you will take extra measures ना, इसीलिए अफर्मेटिव एक्शन।
ऐसा नहीं। देखा, आप आप आज एक डॉक्टर का हॉस्पिटल में आज,
बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान में आरक्षण का प्रावधान क्यों रखा, संविधान सभा ने क्यों पास किया, क्यों बीजेपी की सरकारों ने भी उसे दस दस साल के लिए आगे बढ़ाया?
हाँ तो वो तो खैर I am aligned with BJP this thing, मैं मैं आरक्षण के खिलाफ नहीं बोल रही हूँ, लेकिन फर्दर मोर आप उस पर कह रहे हैं जो आरक्षण है वो तो हमारी सरकार ने दिया हुआ है, you know.
जी नहीं, अभी तो जातिगत जनगणना ताकि सांख्यिकी दुरुस्त हो और उसके हिसाब से अफर्मेटिव एक्शन हो सके।
लेकिन जब एक एक डॉक्टर जो अपने हॉस्पिटल में रेप होती है, तो क्या आपका दिल उनके लिए नहीं दुखता कि वो कि वो पिछड़ी हुई नहीं है इसलिए?
हम्म। ये ये वैसी बात हो गई कंगना जी कि मैं कह रहा हूँ कि जंगल में आग लग रही है तो आप कह रही हैं कि पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा है, दोनों विषय हैं।
नहीं, महिलाएं जो
महिलाओं की सुरक्षा तो विषय है ही, पर ये दो अलग अलग विषय हैं।
नहीं तो तो मैं कहती हूँ कि अगर आप मुझे अगर आप मुझे कह रहे हैं कि अगर हमें सबको जाति के हिस्से में डिवाइड करना है, ठीक है, आप मुझे कह रहे हैं तो आप कह रहे हैं ना उनकी गणना करनी है,
वो तो ऑलरेडी है डिवाइडेड ना।
ताकि उसके हिसाब से आपके पास एक दुरुस्त डेटा रहे और जो भी आपको लगता है कि अफर्मेटिव एक्शन होना चाहिए कि ये महादलित हैं, महापिछड़े हैं, शिक्षा का अभाव है, अवसरों का अभाव है।
लेकिन आप गरीबी के आधार पे करिए ना।
तो आप कह रही हैं कि सिर्फ फाइनेंशियल क्राइटेरिया होना
महिलाओं के मैंने बताया ना आपको तीन, देखिए आप, आप अपना जो आपका व्यू है, मैं आपका व्यू होगा, बट मुझ पे मत थोपिए, मुझ पे आप मुझ पे मत थोपिए।
नहीं, मेरा व्यू नहीं, आप लॉ मेकर हैं मेरे देश की, मैं आपका व्यू जानना चाहता हूं। My view is not important here.
I am in favour of my my मेरी जो पार्टी है उनका जो पॉलिसी है about reservation, I totally agree with them, completely agree with them. लेकिन गोइंग फर्दर मुझे लगता है सबसे ज्यादा जो है महिलाओं की सुरक्षा, किसान के लिए और गरीबों के लिए, ये तीन ही कैटेगरी होनी चाहिए गोइंग फॉरवर्ड, अगर हमें प्रोग्रेसिव बनना है तो।
जी।
नहीं तो हम ज, ज, जाति के उसमें पढ़ के, मैंने तो इतनी जगहों पे देखा हुआ है कि जो जातियां हैं जिनको दलित माना जाता है, नहीं भी जान, माना जाता है, जो सवर्ण भी हैं, वो भी पिछड़े में आ जाते हैं।
इसीलिए गरीब सवर्णों को भी आरक्षण दिया गया दस फीसदी।
हर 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 समाज, हर समाज अब जो है आरक,
वो भी एक अफर्मेटिव एक्शन लिया ना नरेंद्र मोदी ने कि गरीब सवर्ण भी जो हैं तो वो सिर्फ सवर्ण है इसलिए अन्याय ना हो, गरीब है तो उनको भी दस फीसदी दिया, तो अफर्मेटिव एक्शन यहां भी हुआ ना।
तो फिर फिर असेंशियली सब चीज गरीबी पे आनी चाहिए, डिप्राइव्ड पे आनी चाहिए, जो डिप्राइव्ड है, जो गरीब है, उस पे आनी चाहिए और महिलाओं पे आनी चाहिए हर चीज। असेंशियली हम वही बढ़ रहे हैं ना। अगर हमें प्रोग्रेसिव, अगर हमें प्रोग्रेसिव भारत की तरफ जाना है तो अगर हमें लड़ना मरना है, देश को जलाना है और एक दूसरे से नफरत करनी है और हिंसा करनी है, तो फिर आप जातिवाद की गणना कीजिए।
आप बार बार
आपको डिसाइड करना आपको इस देश को कहाँ लेके जाना है।
ओके, आप महिला सुरक्षा की बात करें, both of us strongly feel about it. Justice Hema committee की रिपोर्ट के बारे में आपका क्या सोचना है?
ये रिपोर्ट पांच छह साल पहले आई थी, अराउंड दैट टाइम जो है मी टू, हाँ पर छुपा के रखी थी, हाँ छुपा के रखी थी काफी, हाँ रिलीज नहीं किया था, उसको छुपा के रखा था।
मैम ये अभी पब्लिश की गई है जी, केरल की सरकार ने इसको रिलीज नहीं किया था जी।
और ये रिपोर्ट वही है जो पांच छह साल पहले जो है हमारे इंडस्ट्री में भी मी टू का मूवमेंट आया था, बहुत सारे लोग उभर के आए और अधिकतर फिल्म इंडस्ट्री ने जो है उसको किसी तरीके से एंटरटेन नहीं किया।
हम्म,
बहुत सारे फिल्म मेकर्स, प्रोड्यूसर्स, एक्टर्स जो है इसकी चपेट में आए।
जी।
मैंने खुल के उसके विषय में बोला और बहुत सारे लोगों को जो है, क्योंकि मैं तो खैर इस तरह की पर्सनैलिटी हूँ कि मुझे जो है इस, अब तो सक्सेसफुल होने के बाद इस चीज़ों का फेस नहीं करना पड़ता, लेकिन मैंने उन महिलाओं के पक्ष में बोला कि अगर मेरे दोस्त ने भी ये किया हुआ है, यस, तो मैंने तो मैंने उनके पक्ष में बोला।
बिल्कुल। जब कोई हाँ वहां पहुंचते हैं स्ट्रगलर्स उनको। हम्म
लेकिन असेंशियली फिर क्या हुआ, पैसों के नाम पे उन महिलाओं को भी खरीद लिया गया।
हम्म
मैं उनको ढूंढती रह गई, सब गायब हो गई।
हम्म
कुछ जो थी उन लोगों ने फिल्म एक्सप्लॉइटेशन के चक्कर में, रादर उन प्रोड्यूसर्स को एक्सप्लॉइट करके कुछ फिल्में भी साइन कर ली, उनको भी मैं ढूंढती रह गई, फिर बच गई मैं अकेली।
अच्छा, विक्टिम्स ने भी एक्सप्लॉइट कर लिया?
यस, विक्टिम्स ने नहीं, कुछ जो विक्टिम्स थे उनको पैसा वैसा देके चुप करा लिया। कुछ इस कुछ इस सिचुएशन का फायदा उठाते हुए जो विलिंगली भी उस सिचुएशन में थे, कुछ तो विक्टिम होंगे, कुछ तो willingly were also indulging in such activities no, उन्होंने भी पैसे लेके फिल्म्स लेके जो है ये।
आपने कहा ना उन्होंने प्रोड्यूसर्स को ब्लैकमेल करके फिल्म साइन कर ली। हम्म। ओके।
So I am very disappointed with women, I am very disappointed with these women.
hmm.
मैं रह गया, मैं बन गई प्रॉब्लमेटिक पर्सन।
हम्म।
यही प्रॉब्लमेटिक है, यही हमारा नाम खराब करती है, इसने इंडस्ट्री का नाम खराब किया हुआ है। उस टाइप से फिर बेचारे और महिलाओं ने जो अपनी रिपोर्ट दी होंगी, ताकि एक मैं यहाँ से प्रेशर बना रही हूँ, अलग अलग इंडस्ट्री से भी ये प्रेशर आए, उनको वहाँ सिस्टम ने दबा दिया।
हम्म। हम्म।
उस टाइम पे अगर ये आती है रिपोर्ट तो सब इंडस्ट्री से एक साथ प्रेशर आ जाना था ना, उनको वहाँ पे कहीं खत्म कर दिया, यहाँ पे इनको पैसे ठूस के इनके मुँह में इनको खत्म कर दिया, फिर बच गई कंगना रनौत अकेली।
हम्म। हम्म।
सारी इंडस्ट्री फिर मेरे पे केस पे केस पे केस, मुझे जेल में डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो आखिरकार तो फिर वही हो गया ना मेरा हिसाब के मारे गए हम। <laughs> तो क्या करें फिर, क्या हो सकता है इनका, आप बताइए।
हम्म।
अगर महिलाएँ जो हैं खुद इस तरह का बिहेव करेंगी, फॉर एग्जाम्पल महिला सशक्तिकरण के लिए मैंने इतनी फिल्में की, चाहे आउटसाइडर हो इनसाइडर हो, कभी मेरी कोई फिल्में तो ये सब मुझे अटैक करते हैं।
कौन है ये सब?
कभी अगर इमरजेंसी जैसी फिल्म अच्छी तो एक बात नहीं करती हैं इस बारे में, यू नो, छुप के बैठ जाती हैं सब।
हम्म।
मैं एक्टिवली जो है almost more than a decade इस काम में लगी हुई है हूँ।
क्या सब गैंगअप हो जाते हैं आपके खिलाफ?
बिल्कुल
कौन है ये लोग?
आपको पूछना चाहिए ना इनको। If you find these actresses you should you talk about a woman director. एक वुमन डायरेक्टर हैं जो अपने बलबूते पे आ रही हैं, आप लोगों के लिए भी कल को रास्ते खुलेंगे, आपको बात करनी चाहिए इसके बारे में।
हम्म।
तो कहने का मतलब ये है, मीटू की मूवमेंट को जिस तरह से मारा गया और उसका मुझे ही फिर के इसी ने सबको इकट्ठा किया हुआ था और यही इंडस्ट्री के पीछे पड़ी हुई है।
हम्म। हम्म। पर आप खुल के बोलती हैं। मेरे सामने अ, 2017 का आपका एक बयान है। मैं आपके मुँह से सुनकर बहुत खुश हूँ। आपने मुझे अपने जीवन में बहुत प्रेरित किया। आपने मेरा मजाक ना बनाया होता, रिजेक्ट ना किया होता तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँच पाती। अगर कभी मेरी बायोपिक बनती है तो आप उसमें वो स्टीरियोटिपिकल बॉलीवुड प्रोड्यूसर जो भाई भतीजावाद का परचम बुलंद किए है, आउटसाइडर्स को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाता, वैसे मूवी मूवी माफिया बनेंगे। आप मेरी बायोपिक के विलन होंगे।
<laughs> <laughs> इतनी अब तो मेरी बायोपिक थोड़े बड़े लेवल के बड़े विलन होंगे अभी, ये छोटे मोटे विलन नहीं, लोकल नहीं है अभी मेरी बायोपिक।
अब कौन होगा विलन? अच्छा, ये लोकल है, करण जौहर का पत्ता साफ।
हाँ लोकल है अभी।
अब नए विलन कौन है?
<laughs> इसको अभी छोटा विलन बनाएँगे,
छोटा विलन होगा करण जौहर, बड़ा विलन कौन होगा?
बनेंगे अच्छे बड़े बड़े विलन आएँगे अब मेरी लाइफ में, ऐसे थोड़ी।
ये जो ट्रेजरी बेंच के उस तरफ बैठते हैं वहाँ से आएँगे।
<laughs> देखिए ठीक है, हँसी के आई थिंक इंडस्ट्री में जो है आ, लोग एक लाइट लाइटनेस रहती है इंडस्ट्री में, चाहे हम आसपास भी मिले या कुछ।
लाइटनेस है, आप उन्हीं के शो पे जाके आपने उनका है?
तो तभी तो बोला ये जो अभी मैं जिस एनवायरनमेंट हूँ, मैं काफी वो सीरियस एनवायरनमेंट है, उधर हर चीज पे केस, हर चीज पे सुप्रीम कोर्ट से नोटिस।
हम्म हम्म
ये राहुल जी के बयान पे मेरे को दो नोटिस आ गए सुप्रीम कोर्ट से, जाति गणना पे लेके सुप्रीम कोर्ट का नोटिस फटाफट फटाफट भेजते हैं।
अच्छा,
तो पर वो फिल्म इंडस्ट्री में यार दो, दो बातें बोल दी, क्या करेंगे, बस निकल गए।
फिर शूट के बाद उन्होंने कुछ बोला कि कंगना आपने मुझे ऐसा बोल दिया? क्या हुआ था शूट के बाद उस शो के कॉफी विद करण के?
उसको पता ही है, वो करतूतें उसकी ऐसी हैं तो उसको पता है।
क्या करतूत है?
He knows, he knows, he is very snooty, very very snooty, very classist, very snooty, and, uh, uh, he was taken aback, he was taken aback कि I gave it back to him.
hmm hmm.
पर, uh, ठीक है, वो भी था एक वक्त।
आ, आपने ये देखिए ये सब बातें कही कि अब बड़े विलेन अखिलेश यादव जी हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, और उसी लोकसभा में जहाँ आप हैं सांसद, उन्होंने आप पे एक ट्वीट किया है, वो मैं पढ़ के आपकी प्रतिक्रिया चाहता हूँ। ये भाजपा की स्क्रिप्ट है जिसे एक अभिनेत्री जी शीर्ष निर्देशक जी के कहने पर संवाद के रूप में पढ़ रही हैं। जब एक सामान्य राजनीतिज्ञ भी ये समझता है कि किसानों के प्रदेश में किसान आंदोलन के बारे में अपशब्द कहने से उनको हानि होगी, तो क्या भाजपाई चाणक्य ये नहीं समझते? इस प्रकरण की असली सच्चाई ये है कि ऐसी बात जानबूझकर कहलवाई गई होगी जिससे हरियाणा में पहले से तय हो चुकी हार का कारण अभिनेत्री के बयान को बनाया जा सके और उस हार का दोषारोपण शीर्ष नेतृत्व पर ना हो। ये बयान नहीं, किसी को बचाने की शब्द ढाल है।
मुझे ना एक्चुअली एक बात का इनसे हमेशा ही एक शिकायत रहेगी पॉलिटिक्स के लोगों से, और वो सभी से ही एक शिकायत है मेरी।
अच्छा,
आई होप ये लोग इसको कंसीडर करें। ये चीज़ मुझे इतना फिल्म इंडस्ट्री में नहीं देखने को मिलती है, लेकिन पॉलिटिक्स में जो, क्योंकि हमारे फिल्म इंडस्ट्री में ना जब कोई कला का ये सब, सब जानते हैं कि कला एक अपने आप में एक, एक स्टडी होती है ना। जब आप स्कल्पचरर हैं आप, तो एक आप अलग तरीके का एक अ-, अभ्यास और अध्ययन आप करते हैं, पेंटर हैं तो आप एक अलग तरीके का। तो ये जिस तरह से एक आर्टिस्ट को डिसक्रेडिट करते हैं, इनफैक्ट मेरा अपोनेंट भी, जो है आ, मेरा अपोनेंट था ना जो मंडी कॉन्स्टिट्यूएंसी में,
कौन आपके अपोनेंट? हम्म। विक्रमादित्य सिंह।
वो हमेशा ये इन बातों को लेके एज इफ कोई बड़ा ब्रैग कर रहा है कि जैसे you know वो अनपढ़ है, उसको कुछ आता, एक फिल्म का शॉट नहीं वो ले पाएगा। मैं चाहे मैंने फिल्मी तालीम जो है चाहे न्यूयॉर्क में की हो, चाहे मैं हॉलीवुड में जाके मैंने फिल्म डायरेक्ट की हो, तो जस्ट बिकॉज इनकी एक मानसिकता, छोटे ये कुएं के मेंढक हैं, तो इनको लगता है कि बस बीए और एमए ही एजुकेशन है।
हम्म। हम्म।
नहीं, बीए और एमए एजुकेशन नहीं है। Like film making is a serious education, screen writing is a serious education, writing is a serious education.
हम्म। हम्म।
तो इनफैक्ट इनके इससे भी मुझे ना वो झलक कहीं आई कि जी, कि जैसे एक महिला है, कोई निर्देशक है, मैं निर्देशक हूँ, ये मैं बहुत जगह देख रही हूँ कि मेरा निर्देशक होना हर जगह डिस्क्रेडिट किया जा रहा है।
अखिलेश यादव जी के बयान से। हम्म। हम्म।
यू नो, जैसे कि ये फिल्म,
नहीं, वो शीर्ष निर्देशक के जरिए नरेंद्र मोदी जी पे तंज कस रहे हैं।
हाँ हाँ, जैसे हाँ, पर मैं भी तो एक कलाकार हूँ, जैसे मेरे कोई अपना अस्तित्व है ही नहीं, मैं एक पपिट हूँ और मैं, मेरा कोई अस्तित्व ही नहीं है।
हम्म, हम्म,
जैसे मैं कोई, मैं लिटरली, सो आई थिंक इस तरह की जो भावनाएं हैं एक महिला के प्रति, उनको ये देखना चाहिए कि ये लड़की किस बैकग्राउंड से आ रही है। She is the writer, director, producer of this film.
हम्म।
और
But now she is also a politician and every word she will utter will be accountable.
तो तो उनको ये फिल्म देखनी चाहिए और फिर उनको निर्धारित करना चाहिए कि मेरी क्या वर्थ है as an individual, as a opinion maker. ये भी तो एक, I am going to make a statement with this film, no, in, in whatever, maybe not in political aspect, but as an artist, it will resonate with millions of people. और लोग देख के हमारे देश को, मैं सोचती हूँ कहीं ना कहीं एक, एक हमारे इतिहास को लेके एक बहुत भला होगा हमारे देश का कि जो हमने की है गलतियां वो आगे नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
तो इस तरह से महिलाओं के बारे में बात करना कि वो पपेट हैं और उनका कोई वजूद नहीं है, और यू नो जबकि मैं एक निर्देशक हूँ, मुझे इतनी भी इज्जत नहीं देना निर्देशक की, ये गलत है, बहुत गलत है।
वो सांसद कंगना रनौत के बयान पर टिप्पणी कर रहे थे। बयान, किसान आंदोलन में लाशें लटक रही थीं और बलात्कार हो रहे थे।
देखिए, मैंने जैसे कहा कि I, I am aligned with the policy of my party. जो मेरी पार्टी की पॉलिसी है मैं उसके साथ अलाइंड हूँ और मुझे स्पेशल इंस्ट्रक्शंस मिली हैं कि इस बारे में बात नहीं करनी, और जो भी उनका स्टांस है इस मैटर पे, I am aligned with that. और अगर मेरी नहीं, I don't regret my statement कि आप नहीं, आप पता है क्या है, आप एक प्रत्यक्ष सच्चाई खड़ी है और आप उसको मान नहीं रहे हैं।
Do you regret your statement? So do you believe that there were rapes happening?
I am judging you more than you judging me.
Please do that, ma'am. हम ऐसे बिजनेस में हैं कि हमें हर पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम के लोग जज करते हैं, पर एज अ रिपोर्टर वहां पे हमें कोई रेप केसेस की कोई किसान प्रोटेस्ट के स्थल से खबर नहीं आई।
Yes, तो आप, तो आपने वहां पे, वहां पे एक, वहां दलित महिला का रेप हुआ था।
ओके,
हाँ, तो आपको एक
और वो प्रोटेस्टर्स ने रेप किया था?
क्रिमिनल्स ने किया था, क्रिमिनल्स ने किया था।
हम्म, हम्म,
तो आप, मैं किसान हूँ, मेरी फैमिली किसान है, लेकिन दैट इज़ कंप्लीटली डिस्काउंटेड.
हम्म
मुझे एयरपोर्ट पे मारा जाता है और जो लोग हैं वो उस, उस हाँ सो
which is a heinous crime क्योंकि किसी पर भी हमला एक सेंट्रल एजेंसी की कांस्टेबल के द्वारा हमला who will deny this fact कि गलत है।
लेकिन ये कह के लेकिन ये कह के किया जा नहीं ये ये कह के किया जाता है कि मैं फार्मर हूँ इसलिए मैंने हमला तो आपको लगता है वो फार्मर है?
नहीं किसी भी तर्क से किसी पर हमला नहीं किया जा सकता।
नहीं तो आपको लगता है क्या वो फार्मर है?
अगर वो फार्मर है अगर वो फार्मर है भी तो भी उनका गलत सही नहीं हो जाएगा ना।
आपको लगता है क्या वो फार्मर है जिसने मुझ पे हमला नहीं मैं वो है ही नहीं।
मैं कह रहा हूँ अगर है भी तो भी आप नहीं मार सकते किसी को।
A criminal is a criminal.
Hmm.
Criminal की सिर्फ़ एक आइडेंटिटी है और वो है क्राइम क्रिमिनल होना।
हम्म
मैं ये नहीं कह सकती कि मैं एक माँ भी हूँ और मैंने किसी के बच्चे को भी मार दिया। जब आपने किसी के बच्चे को मार दिया, आप अपना माँ होने का अधिकार खो देते हैं। जब आपने अपनी वर्दी को जो है गिरा दिया, जब आपने इतने सारे किसानों को गिरा दिया, आप अपने किसान होने का, आप अपने एक सोल्जर होने का अधिकार खो देते हैं।
must have been very shocked जब ये हुआ।
वो सिर्फ़ वो सिर्फ़ और सिर्फ़ क्रिमिनल है। तो आप मुझसे ये मत पूछिए कि क्या रेप किसानों ने किया था, इससे आपकी मानसिकता पता चलती है कि आप क्या सोचते हैं।
हम्म।
एक रेपिस्ट सिर्फ़ एक रेपिस्ट होता है, वो अपने ऑल अदर अधिकार खो देता है।
तो फिर पार्टी ने क्यों कहा कि इस पे मत बोलिए जब आप सच बोल रही थी तो?
देखिए, वो प्रोटेस्ट जिसने भी हाईजैक किया हो,
हम्म
अंडरस्टैंड,
हम्म। प्रधानमंत्री जी को तीनों बिल भी वापस लेने पड़े।
वो मुझे कंप्लीट करने दीजिए, वो प्रोटेस्ट किसी ने भी हाईजैक किया हो, लेकिन their main concern is still the farmers, their main prerogative is still the farmers.
जी please.
तो they have the ability.
When you say there मतलब किसान की सरकार।
सरकार प्रोटेस्ट को हाईजैक किया हो, किसानों के प्रोटेस्ट को हाईजैक किया है, लेकिन सरकार का प्रोगेटिव इज स्टिल फार्मर्स, ठीक है, वो उनके हित में ही सोचेंगे क्योंकि वो उस रोल में है।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
That is the role, that is that is their role.
हाँ सरकार है पूरे देश की। हम्म
उनको वो फ़िल्टर करके अलग एड्रेस कर सकते हैं because that is their power.
हम्म हम्म
मैं मैं एक बहुत छोटी जगह पे हूँ, ठीक है, मैं जो है मैं क्रिमिनल्स को लेके कह सकती हूँ जब मेरे साथ क्राइम हुआ है, मैं कह सकती हूँ कि मेरी जान खतरे में है जब मुझे ओपनली बिहेडिंग की धमकियाँ दी जा रही है।
हम्म। बिल्कुल मैं उसी पे आ रहा हूँ।
मैं कह रही मैं कह सकती हूँ जब मुझे सेना में यूनिफॉर्म ने में ये कह के कि मैं फार्मर हूँ और मुझे मुझे पीछे से आके जो है मुझ पे हमला, हाँ मुझे हमला किया गया, तो मैं कह सकती हूँ।
पैरामिलिट्री सीआईएसएफ सेना नहीं।
लेकिन जब मुझे इस बात का संज्ञान कराया जाता है कि अब आपको एज एन इंडिविजुअल नहीं, आपको पार्टी की पॉलिसी के साथ एक लार्जर पिक्चर का ही ध्यान रखना है, बाकी अपनी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी को छोड़ना है, तो मैं उसमें भी सक्षम हूँ।
हम्म हम्म
I can take that leap. I can leave my individualism behind and completely become an altruistic person, completely.
hmm हम्म।
That is quite doable.
नहीं कंगना जी लेकिन आप इमरजेंसी फ़िल्म बना रही हैं। मिसेस गांधी का इंदिरा गांधी जी उनकी हत्या होती है सतवंत सिंह बेअंत सिंह और वो पूरी जो साजिश है।
जिसमें आतंकवादी शामिल हैं, कट्टर खालिस्तानी तत्व शामिल हैं, वैसी ही एक धमकी आपको मिली। धमकी देने वाले शख्स का नाम विकी थॉमस सिंह। विकी थॉमस सिंह कहता है कि महाराष्ट्र से है, चप्पलों की पिटाई की बात, एजाज खान फिल्म देखने नहीं जाऊंगा, ये सब लोग अलग-अलग बयान दे रहे हैं। एसजीपीसी कह रही है कि इमरजेंसी फिल्म में भिंडरावाले और सिख समाज की सही तस्वीर, तस्वीर नहीं पेश की गई। आपको धमकी मिलती है, आप पुलिस को सूचित भी करती हैं। तो एक देश में हर नागरिक महत्वपूर्ण है, तो कंगना जी भी महत्वपूर्ण है।
मुझे धमकी मिलती है, आपने पूरी तरीके से बताया नहीं, मुझे धमकी मिली है कि हम उसकी गर्दन काट देंगे, ये धमकी मुझे मिली।
जी, आपने कहा बीहेडिंग की, तो मैंने तभी उसमें जोड़ा और नाम सहित।
यस, और ऐसे जो है हमारे देश में बहुत बार ऐसे वाकयात हुए भी हैं जहाँ पे लोगों को दिन दहाड़े जो है उनकी गर्दनें काटी गई है, उन पे हमला किया गया है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म,
तो अब ये हमारे जो है ये देश की जिम्मेदारी है और हमारी जिम्मेदारी है ये कि हम जो है बंदूकों के डायरेक्शन में ना चलें, हमें सच्चाई की डायरेक्शन में चलना है।
हम्म, हम्म, ठीक बात।
जहां बंदूकें लेके जाएगी वहां थोड़ी जाना है,
हम्म, हम्म,
ठीक है। तो मेरी आवाज तो ये बंद नहीं कर पाएंगे। मैंने तो आपको बताया, मैंने तो पंद्रह साल की उम्र में सर में कफन बांध लिया था।
हम्म, हम्म।
मुझे तो ऐसे भी कोई मुद्दा चाहिए जो देश के लिए हम मर जाएं, मिट जाएं।
नहीं नहीं, जिए और देश को समृद्ध करें, मर-, मरने की क्या जरूरत है। आ, कंगना, हमने सोशल मीडिया पे पोस्ट किया था कि आप आने वाली हैं, तो बहुत सारे, आ, ऑडियंस ने सवाल दिए। कुछ बयानों पे तो और आपकी फिल्मों पे बात हो ही गई है, आ, कुछ इसमें से हम और सवाल ले लेते हैं। सपना शर्मा का सवाल है। अच्छा, ये सवाल सोशल मीडिया पे खूब पूछा भी जाता है। आ, चिराग पासवान के साथ फिल्मों में आपकी बॉन्डिंग अच्छी थी, अब दोनों एक ही सरकार का हिस्सा हैं, पॉलिटिक्स में बॉन्डिंग कैसी है? इन्होंने फिल्मों लिखा, पर मेरे ख्याल से आप लोगों ने एक ही फिल्म साथ में की थी।
एक ही फिल्म हमने साथ में की है और आई थिंक चिराग ने उसके बाद कोई फिल्म नहीं की।
जी।
या ही वेंट टू पॉलिटिक्स। अच्छा है वो, एक्चुअली क्या है, हम एमपी हैं, हम एमपी सारा साथ में, वो मंत्री हैं, तो इतना हमारा मिलना जुलना होता नहीं है।
हम्म।
एक दो बार शायद उन्होंने कोई जोक बताया, मुझे हंसाया, और मीडिया ने इतना आउट ऑफ, अब तो वो रास्ता ही बदल के चले जाते हैं। <laughs> इतना, इतना, इतना ज्यादा वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गया, हम, हमारे लिए भी काफी एम्बेरसिंग हो गया, तो अब बेचारे रास्ता बदल लेते हैं।
अरे फिर से आएंगे साहब, फिर से। हम्म। दूसरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। रवि चौरसिया ये सवाल पूछ रहे हैं कि जब सिंधिया जी पार्टी में नहीं थे तब आप उनके खानदान पर बयान देती थी, फिल्म भी बना डाली, अब आप एक ही पार्टी में हैं तो विचार बदल गए या आमने सामने होती हैं तो कैसे होता है?
ये विचार तो खैर मेरे तो क्या ही बदलेंगे, पर विचार उनके बदले हैं। I always think that humans are a possibility, ठीक है, हम आ, एक, एक, एक पॉसिबिलिटी है, और जिस, जिस तरह से जब आ, तो कहते हैं ना जब मन चंगा तो बगल में गंगा, तो ठीक है जब उनका हाँ वही सब, तो आई थिंक उनका अब नहीं, मेरी मुलाकात तो उनसे नहीं हुई, पर मैं देखती हाँ खैर इतने सारे सांसद होते हैं, 500 साढ़े पाँच सौ लोग वहां पे रहते हैं, पर ऐसा कभी मुलाकात नहीं हुई।
हम्म, मन चंगा तो कठौती में गंगा। जी। मुलाकात हुई आपकी ज्योतिरादित्य सिंधिया जी से संसद में?
लेकिन जब वो पार्टी का एक हिस्सा है और हमारे माननीय मंत्री हैं, तो जाहिर सी बात है जब उनकी पार्टी अलग थी तो उनकी पॉलिसीज अलग थी। अब जब उनकी पार्टी ये है जो एक राष्ट्रवादी पार्टी है, तो उनकी पॉलिसीज अलग है। हमारे लिए वो मैटर करता है, हमारे लिए इंडिविजुअल मैटर नहीं करते, हमारे हमारे लिए उनके इंटेंट मैटर करते हैं। और वो डेफिनेटली हमारे लिए तो बहुत माननीय है जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, बहुत जबरदस्त काम कर रहे हैं हमारी पार्टी के लिए।
हम्म। अर्पित शुक्ला का सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आप पहली बार कब मिली थी?
आई पहली बार मैं उनको शायद दो जब भी मिली पब्लिक प्लेटफॉर्म पे मैं उनको मिली हूँ, शायद 2018 में मैं उनको मिली हूँ।
पहली बार?
जी।
कहाँ पे मुलाकात हुई थी?
आ, किसी समिट में ही मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, जस्ट एक मीट एंड ग्रीट। जी।
ओके। और पहली बार बातचीत कब हुई?
मुझे लगता नहीं पीएम जी के साथ मेरी बातचीत हुई है अभी तक।
आपकी और प्रधानमंत्री जी की बात नहीं हुई?
नहीं।
तो ये टिकट वगैरह की
प्रधानमंत्री तो टिकट की बात करेंगे।
नहीं, पर सलाह देते हैं जब भी कोई नए आते हैं।
नहीं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में ये विख्यात है कि जो भी पॉलिटिक्स में नई पौध आ रही है, है ना, यंगस्टर्स आ रहे हैं, महिलाएं आ रही हैं, तो उनको वो गाइडेंस देते हैं, मीटिंग्स भी करते हैं।
नहीं, मुझे तो मुझे तो फिर तो बहुत ही ज्यादा शिकवा है। एक तो मैं उनसे कब से मीटिंग मांग रही हूँ, अब ऊपर से आप कह रहे हैं कि वो सभी की पौध कर मुझे फिर
कंगना रनौत भाजपा की सांसद मंडी से निर्वाचित कह रही हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उन्हें मिलने का समय नहीं मिल रहा है।
नहीं, मेरी
क्या प्रोसेस होता है सांसदों के पीएम से मिलने का?
I don't know, लेकिन एक तो मेरी हमेशा उनके साथ पब्लिक में मीटिंग रही है।
जी।
वो मेरी यहाँ रैली में भी आए थे मंडी में, तब भी जो एक हमारा एक्सचेंज हुआ था, मैंने उनको फ्लावर्स दिए थे, उनके ग्रीट किए थे।
जी। हम्म। कोई उन्होंने सलाह दी हो आपको पॉलिटिक्स में?
हाँ, उस टाइम पे भी आई रिमेम्बर, क्योंकि मैंने अपने दिमाग पे जोर डाला। एक्चुअली क्या होता है कि तो डिजिटली ना, डिजिटल लाइफ और ये लाइफ में ना कई बार आप अंतर नहीं, खासकर प्रधानमंत्री मोदी जैसे एक व्यक्तित्व जो है, उनको तो ऐसा लगता है हमारे घर के ही हैं, लेकिन वास्तविकता में उस दिन भी मैंने देखा था कि वो कुछ लोगों को मिल रहे थे, लेकिन वो जयराम जी को मिले, पीछे एक ग्रीन रूम होता है, जयराम जी को मिले, वो उनके साथ 15-20 मिनट बात की और फिर निकल गए।
हम्म। जयराम ठाकुर जी से। जी।
उस दिन भी हमें बात करने का मौका नहीं मिला। मुझे नहीं,
क्योंकि उनको जयराम जी को ये कहना था कि तुम्हारी भी होम कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वो ठीक करने चाहिए।
अब खैर उनका प्रोटोकॉल रहता है कि किससे जो ज़्यादा महत्वपूर्ण लोग होते हैं उनसे ही, लेकिन uh, मैंने इनफैक्ट फ्लड्स के टाइम पे होम मिनिस्टर जी और पीएम जी से मीटिंग मांगी थी, uh, क्योंकि उसके बारे में मैं उनसे कुछ बात करना चाहती थी। होम मिनिस्टर जी से मुझे मीटिंग मिल गई, पर पीएम जी से नहीं मिली।
अच्छा बताइए साहब।
सूरज सिंह पूछ रहे हैं, मणिपुर को लेकर कंगना क्या सोचती हैं?
मणिपुर को लेके
जी,
आई थिंक, uh, जिस तरह से हमारे होम मिनिस्टर जी ने एक घोषणा की है कि 29 तक ये जो है सब जितना भी ये आतंक है पूरा इरेडिकेट कर देंगे, तो आई थिंक उस पे प्रोडक्टिव एक्शंस डेफिनेटली ले रहे हैं। अगर उन्होंने इतनी बड़ी बात की है तो वो डेफिनेटली उस पे प्रोडक्टिव एक्शन ले रहे हैं।
पर वहाँ तो अभी भी नाकेबंदी है, हिंसा हो रही, झड़प हो रही, सुरक्षा बलों पे भी हमला हो रहा है, बहुत सारे मिलिटेंट ग्रुप्स हैं जो ऑपरेट कर रहे हैं। स्थिति अभी कंट्रोल में आई नहीं, पूरी तरह सामान्य नहीं हुई है।
दो मैंने देखा है, दो तरीके के, अ, ऑपरेशंस होते हैं, तीसरा कोई है नहीं तरीका।
हम्म,
एक तो मैंने देखा हुआ है जैसे अब बंगाल में भी सिमिलर सिचुएशन तो बंगाल में भी है ना। आज कल देखिए आप वहाँ पे स्टूडेंट्स के साथ में क्या हुआ, यू नो, उनको मार मार के निकाल के जैसे, हाँ कल भी वहाँ पे बहुत आंदोलन हुए, सब हुए, तो हाँ पूरी तरह से वहाँ पे भी जो है तो
हम्म। आप नबन्ना मार्च की बात कर रही हैं? जी, वही नबन्ना मार्च। ये छात्रों और सरकार का टकराव और दो जनजातीय समूहों का आपस में टकराव, ये प्रकृति में तो फर्क है ना।
प्रोटेस्ट, ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं। तो मिसेस गांधी के टाइम पे हर जगह president rule, president rule, president rule, एक मिनट में प्रेसिडेंट रूल, पूरी तोड़ा फोड़ी।
जी। हम्म।
तो I think playing to the gallery is different, कि आप you playing to the gallery, that is what is expected of you.
हम्म, हम्म,
लेकिन एक सिस्टमैटिक तरीके से उसको एड्रेस करना, तो आई थिंक वो एक ज़्यादा, तो आप मतलब एक तो एक ब्रैश अप्रोच आप ले लीजिए, तोपे घुसा दी मंदिरों में, एक ब्रैश अप्रोच है ना, एक it's yes, I am just saying ना that there is that approach कि
हम्म। आप ऑपरेशन ब्लू स्टार का जिक्र कर रही हैं? hmm, hmm. Do you agree with that approach?
मैं आपको कह रही हूँ there are only two approaches.
नहीं, मैं आपका मत जानना चाह रहा हूँ, इसको लेके बड़ा बहस होती है।
It is not for me to agree or not agree, it is what it is.
But now you made a film on it.
No, it, exactly. I am not in a place to agree or not agree with it.
Hmm,
I am in a place of depiction of it.
Hmm.
As an artist, if I agree or not agree, I failed in that moment when I put myself in the place of a judgment or judge.
आप जज नहीं करती हैं।
Of course not. Of, I, and nobody has that right. And al-, also, it's not even consequential what my opinion is of it.
hmm.
But I'm just saying there are only two ways to handle it.
Okay,
So he's not going that way. He does president rule way.
not going what way? Okay.
We, we, it's very evidently that that approach, the, the approach that Congress took for every state.
Hmm, hmm,
मतलब जहाँ भी रोज सुबह के प्रेसिडेंट रूल, प्रेसिडेंट रूल, पूरी निष्कासित हो जाती थी राज्य सरकार, रातों रात उठाओ president rule.
hmm, hmm,
There is that approach, and then there is more expanded approach, more foresight, more maturity, not playing to the gallery.
hmm.
Maybe at the, you know, At the risk of own popularity, at the risk of own, you know, this thing, but for the larger good, for the larger cause, and a systematic approach. There is a not, there is a lot to learn from the great leadership that we have. There is not enough, I mean, जितना हम सीखें उनसे और जितना हम उनके गुणों का व्याख्यान करें कम है।
जी।
मुझे
नहीं, आपको तो करना भी चाहिए, आप भाजपा में हैं, हर पार्टी को अपने अपने शीर्ष नेतृत्व का गुणगान करना ही चाहिए।
भाई वो हैं तो हम हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, है ना। आ, औरंगाबाद से लालू कुमार का सवाल है, इमरजेंसी फिल्म के ट्रेलर में इंदिरा गांधी को नकारात्मक भी दिखाया गया है, क्या सिर्फ वर्तमान में पक्ष विपक्ष वाले मनमुटाव के चलते उनकी ऐसी इमेज तैयार की जा रही है?
अगर उनको लगा कि मिसेस गांधी को नकारात्मक दिखाया जाए तो आई थिंक वो फिल्म तक आने का इंतजार करें।
हम्म, हम्म।
मुझे नहीं लगता है कि फिल्म देखने के बाद उनको ये शिकायत रहेगी।
लॉयर स्पाइक का सवाल है, कंगना जब भी किसानों को लेकर बात करती हैं तो टारगेट पंजाब के किसान होते हैं, क्या उन्हें पंजाब राज्य विशेष से कोई दिक्कत है?
किसान तो खैर सारे ही देश में हैं, लेकिन हम भी किसान ही हैं, हम पे भी हमले किए जाते हैं, हमें भी किसान नहीं माना जाता है।
हम्म।
तो मेरे माता पिता भी किसान हैं, लेकिन हमें जो है ये कहा जाता है कि हम किसानों के खिलाफ हैं, और जब मुझ पे हमले होते हैं तो ये कहा जाता है कि किसानों की जीत है। मुझे लगता है ये बहुत ही गलत जो है धारणा बनाई जा रही है। पंजाब मेरे लिए एक हिमाचल के सबसे क्लोजेस्ट स्टेट है। जो मेरा रिश्ता पंजाब के साथ है वो is not to be told, क्योंकि हमारे कितने रिश्तेदार जो है पंजाब में हैं, हमारी प्रॉपर्टीज जो है वो चंडीगढ़ पंजाब में है। बट हैविंग सेड दैट, अब इतना जहर जो है लोगों ने फैलाया हुआ है, लेकिन एक बात पक्की है कि सच्चाई निकल के आएगी। और जब सच्चाई निकल के आएगी, जब आप राष्ट्र हित में बात करते हैं, आप अपने मतलब की बात नहीं कर रहे हैं। जो लोग अपने मतलब की बात कर रहे हैं ना, they will be known as the villains of this episode. मैंने जिंदगी से इतना जरूर सीखा है, मैं अपने हित की बात नहीं, मैं राष्ट्र हित की बात कर रही हूँ ना। There is no way these people can defeat me, there is no way these people can break my relation with Punjab, there is no way they can.
आपका एक आत्मीय रिश्ता है पंजाब के साथ।
आत्मीय रिश्ता है मेरा पंजाब के साथ, पंजाब के लोगों के साथ, इस देश के लोगों के साथ। They can not break us.
Ma'am, आपने शुरू में एक वाक्य बताया कि आपको अमेरिका जाना पड़ा और आपने एक तंत्र बताया उसके पीछे कि जो जिसकी वजह से आप गई और फिर कह रही कि इटालियन सरकार चली गई तो फिर आप वापस आई, आपके वर्ड थे। अभी आ, सरकार के जो मंत्री हैं, विदेश राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंह, उन्होंने बताया कि पिछले पांच सालों में जो देश की नागरिकता छोड़ने वाले लोगों की संख्या है वो बढ़ गई है। बीते दिनों में जो डेटा है दो हज़ार तेईस में दो लाख सोलह हजार थी, दो हज़ार बाईस में दो लाख पच्चीस हजार थी और धीरे धीरे बढ़ी। तो उस वक्त भी लोग जाते रहे होंगे किन्हीं कारणों से और अब भी जा रहे हैं। उस वक्त आपने एक सरकार और एक सिस्टम को दोष दिया, ये लोग क्या इस सरकार को दोष दें, ऐसा हो सकता?
नहीं, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है।
क्या होता है कि जब एक एक देश जो सिस्टमेटिकली एक गोल की तरफ बढ़ता है, जैसे हमारा अब हम तीसरी अर्थव्यवस्था बने हैं, अब जैसे आपको ये भी देखना पड़ेगा कि कितने पहले मान लो सौ स्टार्टअप भी नहीं थे, अब लाखों की संख्या में है। पहले कितने हमारी जो है वो डॉक्टर्स बना करते थे, या ये कौन लोग हैं जो जा रहे हैं? क्या ये वो लोग हैं जो डर के जा रहे हैं कि अब देश में जो है एक तरह से करप्शन नहीं रहेगा, अंडरहैंड चीजें नहीं रहेंगी, इस तो क्या ये वो लोग हैं या ये वो लोग हैं जो देश को जो है आगे बढ़ाने के लिए बाहर जा रहे हैं? किस स्थिति से बाहर जा रहे हैं? अब जैसे मेरी फिल्म है इमरजेंसी, ठीक है, मैं चाहूंगी ये देश विदेश में चले, उस उसके लिए मुझे कहीं जाना पड़े या जो देश, तो ये भी आप सिर्फ डेटा पे नहीं जा सकते। क्या हमारा देश वृद्धि कर रहा है? हर टाइप का लोग होगा, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो डरे, कुछ लोग हैं, मैं लोगों को मिलती हूँ, मुझे देखते डर जाते लोग हैं, डर जाते हैं
आपको देख के डर जाते हैं। क्यों?
इसमें इस डेटा में
लोग हैं जो मुझे देखते हैं वो रोने लग, गले लगा लेते हैं, गले लगा लेते हैं, रोने लगते हैं, तुम मेरी बेटी है, तुम उनको क्यों, तो ये तो आपकी वाइब है। अब जब वो इटालियन गवर्नमेंट थी तो मुझे अनसेफ फील होता था, मुझे किसी ने कुछ किया नहीं था।
लेकिन जो ये डेटा है मैम, इसमें नीरव मोदी या माल्या नहीं है, इन्होंने देश की नागरिकता छोड़ी नहीं है, ये नॉर्मल लोग हैं जो गए हैं।
नहीं तो अगर आज देश जो है, अब मैं आपको सिर्फ ये जो नॉर्मल लोग हैं, ठीक है, देश में जो है हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि अगर आबादी की दृष्टि से भी है देखा जाए तो तो लो पीपल शुड गो एंड मैं तो ये कहती हूँ कि बाहर जाके भारत का झंडा हर जगह लहराइए, और जो लोग गए हैं उन्होंने जो है हर तरीके से जो है भारत का, I am sure वो देशभक्त लोग भी होंगे जिनको किसी ना किसी मजबूरी से जाना पड़ा होगा।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन अगर भारत का सशक्तिकरण, आज भारत जो है सबसे शक्तिशाली ताकतों में अब आया है, पहले नहीं था। अर्थव्यवस्था अब बना है, आज भारत जी ट्वेंटी का नेतृत्व अब करता है, पहले नहीं करता। भारत का प्रधानमंत्री
तो जब क्रम आएगा जी ट्वेंटी में नेतृत्व का तभी तो करेंगे, वो तो हर एक साल में एक व्यक्ति, एक देश का क्रम आता है।
नहीं, चलिए ठीक है, लेकिन आज भारत का प्रधानमंत्री विश्व का सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री है। अगर ये फैक्टर्स आपको मजबूर कर रहे हैं देश तो जा, से छोड़ने के लिए, या ये फैक्टर आपको उत्साहित कर रहे हैं देश से जाने के लिए और देश का जो मैसेज है पूरी दुनिया में ले जाने के लिए, वो तो अब आप उस चीज को जाके डिटेल में जाएंगे तभी बता पाएंगे ना। पर हम तो इस बात से खुश है कि भारतीय जो है, आज आप देखिए, अगर आप यूएस में देखते हैं तो जो सब वाइस प्रेसिडेंट दोनों ही पार्टियों के भारतीय हैं। आप लंदन में देख लीजिए, हमारे अपनी रहे लेकिन भारतीय ही एक ब्रिटेन में, ब्रिटेन में वो ही थे।
ऋषि सुनक जी
हर जगह भारतीय जो है अपना परचम लहरा रहे हैं। तो ये हमारी सभ्यता के लिए एक बहुत बड़ा एक, आप उसको नेगेटिवली क्यों देखते हैं, पॉजिटिवली भी देखिए।
नहीं, चूंकि आपने कहा कि तब लोगों को छोड़ना पड़ा, इटालियन सरकार आप कह रही हैं यूपीए सरकार को,
पॉजिटिव बाबा, लेकिन तब थोड़ा ना अमेरिका का नेतृत्व भारतीय लोग कर रहे थे।
तब थोड़ा ना ब्रिटेन, ये तो हमारी संस्कृति में, अब तभी तो कहते हैं चौदह में हम आजाद हुए हैं, सुनना ही नहीं चाहते।
कंगना रनौत जी, आपने इतना समय दिया। देखिए, आपका जीवन, आपकी फिल्में, आपके बयान, आपके विचार सब इतने विस्तृत हैं कि कोई घंटा डेढ़ घंटा में उसमें बात नहीं समेटी जा सकती। जैसे मेरा बड़ा मन था कि मैं आपसे डिप्रेशन को लेके आपका एक बयान बहुत चर्चित हुआ था, दीपिका पादुकोण पे आपने बोला था, उस पर बात करूं। उर्मिला मातोंडकर पे एक आपका बयान था, या इस बातचीत के ही क्रम में आपने कहा कि सिर्फ आइटम नंबर करने वाली, पर समय की कमी है, फिर कभी मुलाकात होगी, फिर कोई आपकी फिल्म आएगी, कोई बयान आएगा, हमें वक्त मिलेगा आपके साथ चर्चा करने का।
चलिए,
आपने धैर्यपूर्वक सारे सवाल सुने, अपने तई जवाब दिए, सहमति या असहमति अपनी जगह है, लोकतंत्र की यही खूबी है। और बहुत शुभकामनाएं आपको आपकी फिल्म के लिए, और बहुत बहुत धन्यवाद आप लल्लन टॉप के स्टूडियो आई। आप स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें, यही प्रार्थना है।
thank you.